बोलेशी प्राणनाथ, सी सत्गुरु, स्री जियावर धाम के, श्रामी श्री लाल्दासी, तिनो पुरी, समस्त सुन्दर, प्रणाथ, प्रथम लागू, दोचरने को, धनीये नचोडा योची, लाकतली लाल एडिया, मेरे जीव के जीवना, मेरे जीव के जीवना, इन पाउं तले पड़ी रहू, धनी नजर खोलो बातू, पलन वाडू, ने रखो नेत्रे, मेरे जीव के ही जीवना, मेरे जीव के ही जीवना, प्रितम मेरे प्राणे के आतम के आधार, शर्वशो भादेने योग्यो हो, श्री लेला नेत्यविया, श्री लेला नेत्यविया, बुलेशी प्राणनाथ, बुलेशी प्राणनाथ, प्राणधार आतम सबंदी धाम धनी के लाडले वं प्यारे शुन्दस्वाजी, सबसे प्रथम तुमारे सी चरणों में मेरा कोटे-कोटे प्रणाम, कल के प्रशंग में अमने शुंदसाजी तीश्रा दर्शन कल अमने विस्तार से देखा के प्रणब्रम परमात्मा अक्षरातित्सी प्राणवल्लव स्रिप्राणनाथ कभी भी इस संसार में नहीं आये थे उसकी आवेश शक्ति आती है वो तो श्वयम नहीं आते मुल रूप से मुल स्वरूप से लेकिन आवेश शक्ति भी प्रथमबार शिपाईवेश में महम्मद के रूप में कच्छ के रण में दर्संदिया दुबारा बुजि नगर में बाल मुकंद के रूपों में और तिसरी बार हमने कल देखा जाम नगर नवा नगर श्याम जी के मंदिर कांजी बटके वहां तिसरे दर्संद भी प्राप्त हुए उसके बाद भी हमने कहीं लिलाये देखी और अंतिम में पांच में दिन की लिला में भी हम पहुँच गए सुन्दस साजी मैंने एक दिन बताया था कि हमारी हमारा छे दिन चार लिला और तिन ब्रह्मांड उसमें हम पांच में दिन की लिला में पहुँच गए कितने दिन की पांच में दिन की और छेठे दिन की लिला किसकी है हम सब सुन्दर साथ की और आज जो लिला चल रही हो हमारी लिला चल रही है किसकी चल रही है हमारी लिला आज इस दिन में हमको क्या करना है सुन्दर साथ जी एक ब्रह्मात्मा एक ब्रह्मा सुष्टी दूसर तिश्रे को ऐसे एक से दूसरी, दूसरी से तिश्री, ऐसे पुरे संसार में ये अक्षराती पुरुण ब्रह्म परमात्मा से प्राणनात का संदेश देना है, क्योंकि वानी उतर गई 400 साल हो गए सुंदसाज जी, तो आज छेठे दिन में जो हमको ये सोभा सोपी ने, छेठ गए, तो छेठे दिन में हम सब संदर साथ का ये उत्तर दाईत्व, ये कारिय बनता है संदसाजी, हमारा कर्तवय बनता है, कि बस ये संदेश को हम फेलाए, जन जन तक मैं आज 4-5 दिन पहले भी पोल रही थी, कि आज बिचारे संसार के जीवों को पता ही नहीं, कि पारव जन तक ये पांच में दिन में जो प्राणना जी के संदसाजी महामति के धाम दिल से सोयम प्राणना जी ने जो वानी उतारी अठार अरजा 758 चोपाई, तो आज हम ये वानी के अउत्रण की ओर भी जाएंगे, उस लिला की ओर भी जाएंगे, उस यात्रा की ओर भी आज ज उस्य पहले, जो घटना क्रम है सुन्दसाजी, उस घटना क्रम में, अंतिम में अमने कल देखा, कि पांच में दिन में जो स्वरूप आया, तो मैं पहले दिन भी बताया था, कि परमात्मा, आत्मा जो किसी के गर्ब में नहीं जाती, वो जन्म मरण आने जाने के चक्र में आत कि परमात्मा कभी भी उस में पढ़ती, नहीं है सुन्दसाजी, तो परमात्मा का जनम लेना या शरीर धारन करना एशा होता ही, नहीं है, वो तो कैसे आते हैं, मैंने ब्रज की लिला से आपको बहुत विस्तार से समझाया, छे दिन तक, तृधा लिला को छे दिन तक समझा कि कैसे वो आये, सुन्दसाजी पहले दिन कैसे आये, दुशरे दिन कैसे गए, तीसरे दिन कैसे लिला हुई, चोथे दिन की कैसे लिला हुई, और आज पांश में दिन में, हमने कल सुन्दसाजी पांश में दिन का प्रारंब कर दिया, तो पांश में दिन के बाद, आज छ देवापी का जनम उमरकोट मारवार आज पाकिस्तान में चलेगे शिंद में जनम वहाँ देवापी का हुआ जो सांतनु के भाई थे मैंने पहले दिन भी बता दिया था लेकिन उसकी पुरी लिला कहां हुई सुन्द स्राजी हमारा सद भागिया हमारा अहो भागिया हमारा नशिव के देवापी और मरू दोनों की जो जनम भुमि आज यहां ही रही मानलो भला ही देवापी का जनम वहाँ हुआ उमरकोट में मारवाड में लेकिन पूर्ण लिला कहा हुई उसकी पुरी नवतन पुरी गुजरात में उई सुन्द स्राजी श्यामा जी की पूरी लि लेकिन उसका पूरा जो लिला का जो है सबसुख यह यहां का रहा और पांच में दिन में मरू का जन्म भी आज अमारे गुजरात, हालार, काठियावार जो भी बोलो यह माई के कहो या ससुराल कहो हमारी भासा में हम कहें तो देखो ऐसे महापुरूष का प्रगटन ऐसी महान आत्माये जो हजारो हजारो साल तक कलाब ग्राम में सुन्द साजी इमालाई में शाधना की है और आज अंतिम लिला जहां पुरुन कर रहे है सुन्द साजी और पुरुन की 400 साल पेले उस जगह पर हमाज बैठे तो हमारे अंदर हो नूर, हो बल, हो शक्ति क्यों नहीं आन ही चाहिए सुन्द साजी तो ऐसे आज पांश में दिन में हम कल अंतिम में देखा के सुन्द साजी केसर भाई और जो तेजस्वी बाबा आज ये बात तरक हम जाएंगे सुन्द साजी जब वहां पेले जब हमारी गद्दी की प्रारंब होगी तो पहले ये आएगे लेकिन पांचमे दिन की लिला के बाद, वो पांचमे दिन की लिला वाँ पुरुण नहीं हुई है, वो तो जागनी यात्रा में निकल जाएंगे, ने सुन्द साजी, मैं पहले इसलिए बता रही हूँ, कि जनम वावुवा, फिर यात्रा उसकी, पुरी जागनी की रास्ते में अलग-अलग स्थानों में रही, तो शुन्द साजी, वो मरु का जनम अमने कल देखा, वो जो जीव का जनम, मरु नाम के, जीव का जनम, के सवराई ठाकूर, और माता धनबाई के गर्ब से मरु का जनम हुआ, और उसके घर में, मैंने लोकिक कुटुम कभी लेका भी नाम दिया, के बड़े भाई अरिवंश्वाई, उसके बाद सामलिया भाई, गोवर्दन भाई, मेहराज ठाकूर, और अंति में उदव, ठाकूर, पाँच भाई साथ में सुन्द साजी रेते थे, और कल अमने देखा, कि जो गांग जी भाई के घर पे, जो अवलोकिक चर्चा का रस्पान, जो ब्रह्मात्माओं की जो भीड लगी थी, रस्पान करने के लिए, तो वो भीड में, जैसे सद्गुरु धनिशी देव चंद्रजी निजानन्दाचारिया सद्गुरु धनिशी देव चंद्रजी चर्चा करते थे, तो जैसे ब्रज की बात करते थे, तो वहां सुन्द साथ कहां अखंड ब्रज में पहुँच जाते थे, और रास की बात करते थे, तो अखन रास में पहुँच जाते थे कल हमने केवल ब्रह्म की भी लीला देखी कैसे जमनाजी में जिरिना किये ऐसा तो चाकला मंदिन में चर्चा होती थी लेकिन पहुँच कहा जाते से सुंदर साथ केवल योग माया ब्रह्मान में पहुँच जाते थे और व्रज की लिला का वरणन करते थो तो व्रज में पहुंच जाते थे, ऐसी वीड लगी, मैं अंतिम में आपको बताया, कि सुन्दसाज ऐसे माज जे, माज जे, चमतकार नहीं, लेकिन आडी का लिला, धनी के क्या लिला होगी? आडी का लिली, चमतकारिक लिला नहीं, तो आडी का लिला सुन्दसाजी, वहां होई, कल मैंने अंतिम में बताया, कि ये तार्तम वानी का आउत्रण नहीं हुवा था, तो सुन्दसाज तीन सो तेर आत्माय जगी, सत्गुरुने पेचान भी लिया, लेकिन वास्तविक जागनी, पुरुन जागनी नहीं होई, क्योंक सत्गुरु के बाद सुन्दसाज अंतर दियान लिला जाएगी, उसके बाद वो फिर माया में सो जाते हैं, और उसके आगे हम देखेंगे, कि माजजे अनेक लिलाये तो की, धामदनी ने क्यों पकड़ के रखा सुन्दसाज को, क्योंकि माया का इतना प्रभाव था, इतना जोर था, कि चर्चा तो सुन लेते थे, मैंने कल भी बताया ने, कि घर पे जाके वानी नहीं होती, तो हमारे अंदर अंदकार का पुरा फेल जाता ने, अंदकार अंदर फेल जाता, तो ऐसा ही तब ही रहा, सुन्दसाजी उसके बाद क्या लिला हुई, तो उसके बाद सब उम्रम में, छोटी आयू में जो अंदर आता है, वो बड़े होने के बाद नहीं आता है, क्योंकि बालक का रदई निर्मल और पवित्र होता है, तो फिर सुन्दसाजी, जब सद्गुरु की आग्या लेकर, 12 साल, 2 मास और 10 दिन की उम्रम में, कलम ने मिलन भी देखा, और म आंग जी भाई के घर पे, और सुन्दसाथ की भीड़ भी इतनी लगी रेती है, और सब परमधाम ब्रजरास के आनंद में दूब जाते है, तो यहां धाम दनीन आमने कल बताया, कि आई के चरणों लगे, तब ही दई निध्ध, ततखिन हिर्दे मिने, आई जागरत बुद जैसे ही, पांच में दिन में, मिहराज के अंदर कौन बेठा था सुन्दसाजी? इंद्रावति की आतम बेठी थी, जैसे चरणों में प्रणाम किया जुक के, तब ही अंदर कौन आ गई? जागरत बुद्धी आ गई, कि अब तक हद तक की वानी खुल रही थी, उसके बाद क्या आएगा? जागरत बुद्धी आने के बाद बेहद की वानी खुलेगी, तो देवचंद्र जी जो बात खोल रहे थे, ब्रज की, रास की और धाम की, लेकिन अंदर कौन बेठी थी? जागरत बुद्धी, तो सुन्दसाजी, जागरत बुद्धी, किसके अंदर पांच म उने, इंद्रावती को जग अंदर जागरत बुद्धी बैठ गई और आगे बताया कि इंद्रावती, साकुंडल और शकुमार, शाकुंडल और सकुमार की कही सुनाई बात, मूल सरुप उनके आसत है, खेल में है अपनी जात, क्या बताया सद्गुरू, धनिसी इंद्रावती को, कि इंद्रावती, साकुंडल और सकुमार, दो ऐसी सिर्दार आत्में इस संसार में आई है, उसको जगा के आपको वापस परंधाम लेके आना है, और वो राज घराने में है, कहा है, वो राज घराने में है, उसको जगाने में जगाते जगाते बहुत दे आज हम संसार में सुनते आ रहें, तिन-चार साल पहले भी एक अफ़वा उठी थी संसार में, कि भई प्रलई हो जाएगा, ऐसी बात तिन-चार साल पहले संसार के लोग करते थे, माया के जीव, कि भई प्रलई हो जाएगा पानी, फिर जाएगा पुरी पुरुथवी पर, धाम दनी ने जोवानी में लिखा है, कि दो आतम ऐशी शिर्दार आई है, वो जब जग जाएगी, उसके बाद ये सुरुष्टी का प्रलई होगा, ऐसे सुरुष्टी प्रवा से तो अनादी है, मुल उसका जो मुल है वो अनादी, नहीं है, प्रवा से अनादी, एक बार स सुरुष्टी बनती है, मैं सुरुष्टी का रचना करम कैसे होता है, मैंने प्रारंबिक चर्चा में बता दिया सुन्द साजी, कि सुरुष्टी जब बनती है, अक्षर ब्रह्म के मन श्वरूप, मन में क्या आता है, शवपन, तो शवपन के स्वरूप कोन है, आदी, नार के संक्लब से ये सुरुष्टी की रचना हो जाती है फिर सुरुष्टी का चक्र चालू रहता है फिर मैंने पोराणिक मान्यता के आधार पर बताया था सुन्दसाजी के सुरुष्टी का चक्र ब्रह्मा जी की सो वर्ष की आयू तक ये सुरुष्टी का चक्र चालू रहता है और मैं ब्रह्मान रश्य नामक ग्रंथ के आधार पर भी बताया था कि सुष्टी का चक्र एकत्रीश नील, दस खरव और चालीस अरव वर्ष तक ये सुष्टी बनना और मिटना ये चालू रहता है और उसके बाद ये सुष्टी लया हो जाती है सुन्दसाजी तो यहां भी बताया कि अभी तक साकुंडल 400 साल पहले हमने देखा कि साकुंडल तो जग गई जब स्रीजी पनना में पहुँचे तो लेकिन सकुमार जगी नहीं है तभी तो खेल खड़ा है तभी तो खेल खड़ा है नहीं तो खेल खतम हो जाता सुन्दसाजी तो अभी साकुंडल जग गई लेकिन सकुमार नहीं जगी है और आगे भी बताया सद्गुरू जब बाते बताते जाते हैं मैं रोज एक एक प्रशंग में बोलती हूँ सुन्दसाजी आज भी याद दिला दो आपको प्रारंबिक प्रवचन में ही सुन्दसाजी कि ये घटना करम किसका है किसका है घटना करम सुन्दसाजी हमारा है ये देवचंद्र जी का नहीं है ये कोई साकुमार ये साकुंडल का नहीं है उसने तो चल के दिखा दिया इस ब्रह्मान में उसने तो चल के दिखा दिया उसका जो प्रमान देकर, उसके आधार लेकर सुन्दसाजी हम सीख लेनी है, उसके और उसके जीवन और हमारे जीवन के बीच की समिक्षा करनी है, कि भई हम इस तरह चल रहे या नहीं, उस रहा पर हम चले या नहीं, तो हम अपने जात को तोले, हम अपने को सजा दे, कि हे र इंद्रावती को पूछ रहे हैं, इंद्रावती, सकुंडल और शाकुमार, दोनों आत्माई शिर्दार आई है, फिर इंद्रावती के अंदर एक और बात उठी, उसने पूछा, सद्गुरू, क्या मुस्लिम इसलामिक जगत में भी हमारी आत्माई आई है, तभी इसलाम धर्मों में भी हमारी आत्माई आई है, लेकिन कोई-कोई आत्माई उत्री है, कोई-कोई आत्माई उत्री है, ऐसे बहुत नहीं है तो यहां बताया, कि तो आपके आथ में कुरान आया, तब सद्गुरु ने बोला, कि मैं तभी कुरान लेने के लिए बहुत प्रयाश किया, लेकिन जो सरियत को मानने वाले लोग, तरिकत को मानने वाले लोग, उसने मेरे आथ में कुरान आने नहीं दिया, लेकिन है इंद्र यह सब जागनी का पुरे संसार का उतर दाइत्व तेरे सीर पर है। किसको बोला? इंद्रावती को बोला। तो पांश में दिन में सुन्दसाजी जो भी विद्वान को, मैं एक एक बात कर प्रशंग लेके जाओंगी, लेते जाओंगी सुन्दसाजी, कि मानलो किसी को भी रखो सुन्दसाजी, लेकिन अपना एहम या अपना अभीमान या अपनी खुदी लेनी नहीं चाहिए, क्योंकि धामदनी ने वानी में बता दिया, अभी सद्गुरु ने चोथे दिन में बता दिया, कि हे इंद्रावती, पांच में दिन में सब उतरदाइत्व तेरे पर इतना ही नहीं, छेठे दिन में भले में एक एक सुन्दसाथ के तन को सरीर को सोबा दूंगा जगाने के लिए, बताने के जिनको पहुँचे तार्तम सोई करे रोशन, सुरत में बात आएगी, कि जिसको तार्तम पहुँचे वो रोशनाई करेगा, लेकिन अभी ये कहने जा अक्षरा तीत, भले सुन्दसाथ को सोबा दी, सुन्दसाथ जी, लेकिन महमती से ही जागनी होगी, क्योंकि उसको सोबा, पुरे संसार के जीवों को खंड करने की मिली है, और आगे ऐसी चर्चा सुन्दसाथ जी, चलती रही गांग जी भाई के वहाँ, चाकला मंदीर में और आगे एक दिन क्या हुआ पता है, एक दिन ऐसी घटना घटी सुन्दसाथ जी, कि दोनों भाई, गोवर्दन भाई, जो तिसरे नमबर के भाई है, बड़े भाई, मिहराज के, और मिहराज, दोनों चर्चा सुनके, दोनों साथ में जाते, साथ में आते, ऐसे दो नाते क बाती लोकिक और अउलोकिक, तो दोनों साथ में आते थे, जाते थे, अंदर का भी इतना गाड सबंद और गाड प्रेम था, कि एक दुसरे के सीवा हो रही, नहीं पाते थे, एक दिन घर पे पहुँचे, और जो सामलिया भाई, बड़े भाई की जो पतनी है, सिता भाई, उसने ताने मार दिये, क्या मार दिये, ताने मार दिये, उसने बोला, कि दोनों भाई, आज, और उसके भाई ने भी बोला, उसके भाई कोन है, शामलिया भाई, वो तभी स्नान कर रहे थे, क्योंकि बति-पतनी दोनों है, ने, बापी भी बोलेगी, आगे भी बोलेगी, य बता रहे हैं, यह कोई शामालिया भाई का प्रशंग नहीं है, हमको दामदन यह बता रहे हैं, कि जैसे तुम चर्चा, सत्संग, ज्यान, वेराग्य और भक्ति, तीन बात ले ले लेना, मैं रोज ही बताती हूं, जब उसकी और आपके जर्नी आगे बढ़ेगी, आपकी यात आगे बढ़ेगी, तब दज्जाल अपना रूप लेगा ही, लेगा, हमने देखा ने, देवचंदर जी जब जवर आने लगा, बुखार आने लगा, तो यहां भी शामालिया भाई किस रूप में खड़े हो गए, एक दज्जाल के रूप में, क्योंकि उसको अच्छा नही सुन्द साजी माया के जीव को अच्छा नहीं लगेगा, दामधनी प्रकास में बता दिया, कि काले पत्थर अते जो धीग हुए, सुन्द साजी भले अंदर का थोर दील था, लेकिन हबसा में वो भी पीगल जाएगे, वो भी पीगल जाएगे, हम एक बोलचाल की भासा में बोलते हैं, कि जो एक काले पत्थर, ठोस पत्थर होते, उस पर जितना भी पानी गिराएगे, वो पत्थर पीगलता नहीं है, लेकिन हाँ, दामधनी की कृपा से वो सुन्द साजी पीगल गया, ऐसा नहीं, रोज पानी उपर गिराएगे ने, तो पत्थर एक दिन अंदर तिरार तो पढ़ेगी, पढ़ेगी, ऐसा तो नहीं है, और हम पता है, पहले गाउं में बेहने, पानी जब कुए से बहार निकालती थी, तो ऐसे पत्थर पर एक रसी रखते थे, उस पर हम एक लकड़ी से खेंचते थे पानी नीचे से, तो जो रसी ऐसे नीचे से उपर आती थे ने, रसी बार-बार बालदी कुए में जाती, फिर निकालते, फिर कुए में जाती, फिर पानी को निकालते, तो ऐसे हमारे पर घा पढ़ते जाएंगे, या किसकी बात है सुन्दत साजी, आपको समझ में नहीं आया, मैंने क्या बात रखी, हमारे पर धनी क्या कर रहे ह बार बार अमारे अंदर बात उतारने के लिए कोई भी रूप में कोई भी माध्यमशे बात उतारने के लिए तनी कोई भी एक्जामपल लेंगे कोई भी उदारन लेंगे कि एक बार तो रसी से भी लकड़ी की जो होती एक पुरी गोलक तो उसके अंदर भी अंदर खाचे पड़ जाते तो हमारे अंदर भी एक बार घा तो लगना चोड तो लगनी चाहिए ही चाहिए यहां शामल्या भाई पिश्नान कर रहे थे शुन्दसाजी उसने देख लिया कि दोनों भाई घर काम में अंजान बन गए और घर से उसका कोई नाता नहीं रहेगा और कहां जाते है सद्गुरु के यहां देवचंद्र जी के यहां चर्चा सुनने के लिए रोज चले जाते है जब ऐसा कहा और यह भी कहा कि मैं जब आप चर्चा सुनने के लिए जाते हो और गांग जी भाई जिसके घर पे जाते हो और जो सुनाते है सुनाते है कौन? सद्गुरु दणी सिद्धेव चंद्र जोर घर किसका है? गांग जी बैका, तो दोनों को मैं सहर से बाहर जामनगर से बाहर न निकाल दू तब तक मैं चैन से बेठूंगा नहीं, जब सद्गुरु के प्रती ऐसा वचन सुना सुन्दसाजी तो मिहराज को दुख हुआ कि सद्गुरु के प्रती मैं कभी भी ऐसे न बोलने के वचन मैं कभी भी सुना, नहीं शकता तो उसने क्या किया मारने के लिए दोड पड़े सुन्दसाजी, तभी माताजी वाँ धनबाई खड़ी थी, उसके पीछे शामलिया भाई पीछे चुप गए सुन्दसाजी और आगे क्या हुआ, इतने में केशवदासी आ गए, तो केशवदासी ने बोला, कि अरे घर में ये क्या सोर करके रखा है तो आगे सब बाते माताजी ने भी बताई, मिहराज ने भी बताई, सब घर के लोगों ने बताई, तब केशवदासी ने बोला कि क्या बात है मेरे को वास्तविक बात बताई ये ने तभी शामल्या भाई ने बोला कि ये लोग क्यूं सद्गुरु देवचंद्र जी के वहाँ चर्चा के लिए जाते हैं सद्गुरु देवचंदी से पहले, गांग जी भाई कहां चर्चा सुनते थे, कांजी बटके वहां, तो वहां क्यों नहीं जाते हैं, तभी मेहराज और गोवर्दन भाई ने कांजी बटको पुछा, कि हम जितने प्रस्नों को पुछे, उतने प्रस्न का जवाब दे दे, तो हम कांजी बटके वहां जाएंगे, क्यों न जाएंगे, पक्का जाएंगे, सुन्दर साजी ये किस की बात है, नहीं, उसमें सास्त्रों की बात है, सब जगा हमारी नहीं है, बोलिये सी प्राणनाथ, सब जगा हमारी बात, नहीं वोती, उसमें सास्त्रों की बात है, आप इक पर इक बार आए एक बार आए एक बार जाएंगा लेकिन बहुत बार आना जाना रेता तो यह है ऐसा करो यहां बैठो इतनी दर यहां रहो बोलिये शी प्राणनाथ सुन्द साजी सास्त्रों की बात है किस की बात है सास्त्रों की बात मिहिराज और गोवर धनवाई ने पुछा तुम ऐसा करो ने है पिता जी हमारे चार प्रशनों का वो जो जवाब दे दे तो हम कांजी बट के वहाँ जाएंगे क्यों नहीं जाएं पहले हम वहाँ भी सुनते थे तो सही ने सुन्द साजी हमने बहुत दिन तक भागवत के बारे में बात सुनी और बहुत यह बताते हैं कि कांजी बट के वहाँ जाने के बाद चार प्रसन का वो जवाब मेरे को दे दे क्या चार प्रसन है सुन्द साजी कितने लोक, कितने प्रलई कितने तत्व और कितने गुन यह चार प्रसन की बात रखी कैसव बट ने बोला कि चलो किया लेके गए सुन्द साजी कांजी बट के वहाँ लेके गए और वहाँ जाके सुन्द साजी केसव दासी ने पुछा क्या पुछा कांजी बट को कि मेरे पुत्र जो दोनों है गोवर्धन और मिहिराज यह चार प्रसनों का जवाब आपके पास कांजी बट को मिहराज ने पुछा कि भट जी कितने लोग, कितने तत्व, कितने गून और कितने प्रलई तब कांजी बट ने बोला कि चाउद लोग क्या क्या चाउद लोग हमने एक दिन देखा था एसा तो दो बार देख लिया बहुत विस्तार समरण नो गया लेकिन यहां सोट रूप में हम रग दे कि चाउद लोग में चाउद लोग अंतर गते एक ब्रह्मांड बोलते है उसको तो नीचे वाला साथ पाताल अतल, वितल, शुतल, तलातल महातल, रशातल और पाताल उपर वाला ही है मृत्यू लोग आठमा, उपर पित्रू लोग भूर लोग, महर लोग स्वर्ग लोग, महर लोग जन लोग, तप लोग और सत्य लोग उसके बाद हम समत एक वाष्ट आवराण यह पोराणिक मान्यता क्या दार पर वैदिक मान्यता पर नहीं है मैंने विस्तार से आपको समझाया था वैदिक मान्यता पर क्या कहते है सत्य में तो वास्तविक्ता तो वैदिक मान्यता आई है पोराणिक मान्यता नहीं क्योंकि उसमें गपो की थोड़ी भर्मार है, काल्पनिक बातों है यह चवद लोग के उपर अश्ट आवरण, ज्योती शरूफ ज्यान सक्ति, गायत्री, महतत्व, साथ सुन्य और नारायन तो चवद लोग तक की बात उसने की में चल ब्रमान पुरा बताए लेकिन उसने कहां तक की बात की चवद लोग की, लेकिन आगे आएगे नारायन तक की इसलिए मैंने नारायन तक की बात लेली जब अंगुष्ठ मात्र की बात करेंगे ने तबी नारायन तक की बात आएगी तो आगे बताए कि तीन गुन है सतो, रजो और तमो और पांच तत्व है पृत्वी, जल, तेज, वायू और आकास, तीन गुन पांच तत्व और चार प्रलै नित्य प्रलै नेमितिक प्रलै प्रयाकृतिक प्रलै और महा प्रलै, कांजी भट ने बताया कि चवद लोग के सीवा पंदर मा लोग नहीं तीन गुन के सीवा चो था, गुन नहीं है, पांच तत्व के सीवा छठा, तत्व नहीं है और चार प्रलै के सीवा पांच मा, प्रलै नहीं है तब महराज ने पुछा कि कांजी भट आप ही तो भागवत में पेले ही चर्चा कर रहे थे और मैंने कल भी प्रमान दिया था कि भागवत में, दश्मिसकंद में चोथे अध्याय में बताया कि एक दिन नाराण तक का जब महाप्रलै होगा महाप्रलै होगा तब चवद लोग, पांच तत्व तीन गुन सब ना सो जाएगे तो पारब्रम का ठीकाना और जीव का ठीकाना अखन मुक्ति का स्थान कहां रहेगा तब क्या बोला कांच जीवट ने कि भई पारब्रम उसके पास कोई जवाब नहीं था उसने तो सास्त्रों पर एक आलंकारिक रुपक माध्यम से पुराणों के माध्यम से जो समझ रखाता सुन्द साजी इतनी बात कांच जीवट ने बोली और उसके बाद ये बोला कि पारब्रम है हो अक्षीर सागर में रहते है और अंगुष्ठ मात्र का रूप धारन करकर शीर सागर में अक्षयवट नाम के रुख्षे उस पर अंगुष्ठ मात्रे का रूप धारन करकर इतनी बराबरी का रूप धारन करकर वहां रहते हैं इतनी बात जब बोली तभी महराज ने बोला कि भई महाप्रले में तो ये चवद लोग पांच तत्व नहीं रहते तिन गुण नहीं रहते तो पारब्राम और मो सागर ये खशीर सागर जो भी कहो वह कैसे रह सकता है तभी उसकी बुद्धी चकर खा गई उसके पास कोई जवाब नहीं था उसने बोला कि ये जवाब ब्रह्मा जी से भी ना होई क्योंकि क्यों बोला सुन्दसाजी पुराणों में जो लिखा था इतना उसने बोला और पुराणों की जो गुधिया थी जो गुज रहश्य माईने थे मैंने कल विस्तार से बताया था कि उसकी कल भी किसी को नहीं मिली तो चावी तो आत्मे थी नहीं, कल मतलब खोलने की जगह कहां है, वो भी किसी को नहीं मिली, तो चावी के संसार के, जो सभी धर्मसास्त्रों आये, उसमें चावी की कोई बात ही नहीं थी, ये तो सत्गुरु धनिश्री, देवचंद्र जी कल तार्तम विजरूप मंत्र लेक उसके बाद वानी उत्रेगी संदसाजी, तो कोई खोल नहीं पाए, और आमने देखा कि तिसरे दर्शन में, देवचंद्र जी को भी बोला, के श्यामा जी, तुमको भागवत और गिता के रोश्य तुम से खुलेगे, मैंने कल भी बताया था, कि जो भागवत से दर्शन हो होते, तो सुखदेव पहले कर लेते, वियास भी इससे पहले कर लेते, उसके बाद कांजी बट कर लेते, और उसके बाद तृमंद्चोद्री लोग भी कर लेते, लेकिन श्यामां जी अंदर बैटी थी, इसलिए भागवत से आगे, कशर्वरमान से आगे बेहद, और इक मान्यता के आधार पर, पर बताया कि अंगुष्ठ मात्रे का सरी धारन करकर ये परमात्मा रहते हैं, तो अंगुष्ठ मात्र की बात नहीं है, ये संसार एक अक्षय वर्टव रुक्षय सुन्दसाजी, उसमें चेतर और अवचेतन ये दोनों पदार्थ ये आपको दस्टी गोचर हो रहे हैं, तो ये हमारे जो स्थूल सरीर है, उसके अंदर एक तीन और सरीर है, मैंने तीन चार दिन पहले भी बात रखीती कि शुक्षम, कारण और महाकारण, तो अंदर एक सुक्षम सरीर है, जो अन्तसकरण, जिसको दिखा नहीं जा सकता नरी आंख्या कोई अंत्र के माँध्यम से, उ तो वो रदय को पुराणिक मान्यता के आधार पर अंगुष्थ मात्र के परिमान के बराबर बताया गया, तो कांजी वट ने सुन्द साजी ये पुराणों के उपर की बात जानी नहीं थी, तो वो गुथिया खोल नहीं पाए और स्वेताशन उपनिशद में भी एक जग बत कर इतना सा छोटा सा अंस होता है, दसजार में भाग करो, तो दिखाई नहीं पड़ता, ऐसे दसजार में भाग करने के बाद श्वेतासरूपनिशद में बताया गया, कि हो परमात्मा ऐसे गुही अरूपशे, ऐसे विराजमान रेते हैं रदय के अंदर, तो सुन्द साजी वो दिखाई नहीं पड़ता है, वो गुही अरूपशे अंदर, जीव का बताया, किसका बताया? जीव का अंतर में वास होता है, एसे श्वेतासरूपनिशद में भी बताया, लेकिन रदय के आकार को अंगुष्थ मात्र के परिमान के बराबर बताया, तो ऐसी कई गुथि सुन्दत साजी पोराणी काधार पर हो कांजी बट खोल नहीं पाये, और मिहराज के सामने जवाब देने में, जवाब देने में उसकी बुद्धी चकर खा गई, उसने बोला कि जवाब ब्रह्मा जीव से भी ना होई, क्योंकि ब्रह्मा विष्णुवैस की उत्पति कैसा ह हुई है नारायन के संकलब से सुन्दत साजी, तो मोसागर से जितने संसार के सपन की जीव की उत्पति हुई है, उसके पास किसी के पास यह जवाब नहीं है सुन्दत साजी, हम आगे बढ़े, तो यहां गांग जी भाई के घर पे, जो चर्चा चलती थी, उसमें से कांजी भट के वहां दोनों भाई को लेकर कोन गए? के सव दासी गए और उसने जवाब नहीं मिला दोनों भाईो को, तो के सव दासी ने बोला के तुम दोनों भाई, आपके मन में जो विचार आए, वो कर सकते हो, उसमें मेरा कोई अधिकार आपको रोकने का नहीं है, तो उसके बाद यहां बताया कि दोनों भाई, गोवर्धन भाई और मिही राज, दोनों साथ में जाते थे, लेकिन अभी 1700 की साल आ गई, 1687 में मिलान हुआ था ने, 1700 की साल आ गई, जो बड़े भाई तीसरे नमबर के गोवर्धन भाई थे, वो 24 साल, 10 मैने और 5 दिन तक साथ में रहना हुआ और उसके बाद उसका देहांत हो गया, धाम गमन हो गया, तो उसके बाद, जो मिहराज की जो पेचान थी सद्गुरु के प्रती, सद्गुरु के अंदर जो आवेश सकती बैठी थी, उसकी पेचान अभी मिहराज को उई, नहीं थी, तो धाम दनी ने उसके आगे वा तएरवर्स माया मीने था ऊपर लोकिक बोजह। रमे बीच को सरोजह। कहा रमने रहे सुंधत साजी ओज को सर में। तो हम एक पाई उसकी गाए। सुंधत साज में किस की पाई पौली परिक्रम अगरंत में। धामधनी ने जो बहुत विस्तार से दिया है ऐसे बार बार और उर्जगोसर का वरनन आता है तो यहां मैंने एक बात जो रखी कि मिहिराज को अभी एक निष्ठ प्रेम यह किस की बात है सुन्द साजी पहले तो यह द्रड कर लो डरो मत अरे हमारी बात है किसको ओजकोसर में जाना है और जो वहां की होगी वही तो वहां जाएगी और जीव थोड़ी जाएगे कौन जाएगे ओजकोसर में टापु मोहल में कौन खेलेंगे चार घाटों में जुन्ड के घाट में नौ देवरी के घाट में तेर देवुरी के घाट में सोला, देवुरी के घाट में कौन खेलेगा, जो परम बताये तो सही, कि जो वोवेरू, अर्स की, फिर ऐसा नपावे, क्या बताया, कि तुमको बार-बार यह ऑउसर जो विस दिन मिला है, कितने दिन, विस दिन, मिला यह बार-बार मिलने वाला, तो सुन्दसाजी, यहां बेटे-बेटे ओजको सर का सुखा, लेलो, घर में जाकर तो बरतन मांजवाना, मांजना, जाडू लगाना, पोशा करना उसमें पर जाओगे, तो क्या सुख लेना है यहां? ओजको सर में डूबना है, क्या करना है? यह अभी कौन डूब रहे है? व संदरबाई इंदरवती का मिलन हुआ, और गोर्दनबाई के साथ भी 25 साल रहना हुआ, और सद्गुरु के साथ भी 25 साल रहेगे, थोड़ी दिन कम रहे, गोर्दनबाई के साथ रहना, और गोर्दनबाई का देहान, धाम गमन, हो गया, और मिहराज पर 13 साल किया, 1687 से ले जब तार्तम ले लिया, दोनों आतमों का मिलन भी हो गया, उसके बाद वो परमधाम की लीला में दुबेतों रहते थे, दोनों बाई चर्चा में भी जाते थे सत्गुरु की, चकला मंदिर में, लेकिन घर के लोकिक उत्तरदाइत्व भी अपने पर बोज़ था, तो दोनों क साथ में करने के लिए एक निष्ठ जो प्रेम होना चाहिए, धनी के प्रती जैसा हमारा, हम क्या करते घर संबालना, बच्चों को संबालना, ग्रोसी संबालना, पती संबालना, व्यवार संबालना, सब कुछ संबालते संबालते, एक गंते ज्यादा से ज्यादा, एक गंते भी बताया, कि एक निष्ठ प्रेम होना चाहिए, हो प्रेम तभी हो, नहीं पाया, तेरह साल माया का भी संभालते थे, तो धाम दनी इस बातों से समझा रहे, कि सुन्दसा जी, माया के काम भले ही रात दिन करते रहो, लेकिन हमारी सुर्ता कहां लगनी चाहिए, सुरत एक है, राकिये मूल मिलावे, माही, फिर, श्याम श्यामा जी, साथ जी, तले भोम बेठे है, जाहिए, बले ही, व्रज्म हम कैसे काम करते थे, कल भी हमने बोला था, परसो भी हमने बोला था, कि काम करते हैं अती गणे पन खिन न छोड़ियो, नहा, कितने काम करते थे, लेकिन वा कितने काम करते थे, लेकिन धामधनी के प्रेम में रात दिन डूबे रहते थे, धामधनी के प्रेम में रस्मगन रहते थे, कई संसार के परिवार के काम तो वहां भी थे, आज तो सुन्दसाजी आधुनिक यूग है, इतना जल्दी का यूग है, आज सब टेक्नोलोजी जो है कहां पर पहुचिए, कोई काम की इतनी तो मेहनत या प्रयास करना भी नहीं पड़ता है, तो भी आज हम कितना बाना बनाते, कि देखो ने, आज कितने दिन से मैं के रही हूँ, तो भी सुन्दसाथ बोलते हैं कि क्या करें जुसना बेन, कल भी निकलने के लिए मेहनत की, या कोई कुछ काम आ गया, तो आज में थोड़ा फोर्मोलिठी या थोड़ा व्यवार निभाके, चलो अंतिम 6-7 दिन है बाकी, तो हम जाके अभी माया है, इतनी प्रबल है, कभी भी प्रहार करती रहेगी क्या बलाने, कि माया को हलकी मत गी नो, माया को हलकी, नहीं है, बा गुनंग, इंडरिया कि आपको जाने, आज मेरे को भी ऐसा हुओ, में अपना भी जायर कर देखी, में आपके सामने क्यों, हो मेरे घर के लोगोने, बाहर के वोते तो मैं पड़ोस के लोगोने, नहीं כ trained, लेकर आज मैं निर निक निकल थिती, तो मैरे गुप इतनी नी नी कर in असे तो को जुंदसाथ हमारी चार्चा कले तामारी बहुत आत्मा है सानी करियू ऐसे बास मजाह करें हो प्षरह ghetto और Gian में शरई हो requirements लेकिन दाम दनी की तो गुन्यगार बन जाती ने में? संदसाजी के मिहिराज लोकी कुत्तरदाई तो संभालना पड़ता था तो यहाँ धामदनी ने बता है कि एक निष्ठप्रेम क्यों नहीं था? क्योंकि मैंने एक दिन बताय था, सायद में भूल गई होती तो आज मैं दुभारा दोहराती हूं कि 1695 में उसका बीवा फुलबाई के वहाँ ओ गया कुत्याना में, मिहराज का तो थोड़ा घर का फुलबाई का भी शंभालना पड़ता और उसके बाद संदसाजी घर का उतरदाई तो अभी गोर्दनबाई धाम चले गए तो घर का उतरदाई तो भी थोड़ा सीर पर लोकिक जाबदारी भी आई तो दोनों काम साथ में हुए तो धनी के प्रती एक निष्ठ प्रेम नहीं उपाए तो आगे हम और बढ़े कि होज कोसर कैसा बना है हमारा जो परमधाम में पचिस पक्षे तो मध्य में रंग महल जो पहला वाला पक्षे उसकी दक्षिन दिसा में साउथ में दक्षिन दिसा में जो होज कोसर साड़ा चार लाग कोसकी जो दुरी पर यहां के इसाब गिताब हो वहां के नहीं परमधाम के नहीं वहां तो कोई गिंती है ही नहीं साड़ा चार लोग को सकी दुरी पर जो होज को सत्ताला बना एक हीरे का एक सफेद नंग का ऐसे तो कई रंग की तरंगे किरने उठ रही है तो उसमें चार घाट भी बने है मध्य में टापू, महोल तीन मंजील और चो थे आकासी वाला तापू, महोल भी बना है वहां सुन्द साजी हम कैसे लीला करते थे यहां धामदनी ने बताया के राज तरब तो रहते है यंती में बताया बीच को सरहोज लेकिन लोकिक माया का जो उत्तरदाइत वर शीर पर रहता तो हमारी भी स्थिती ऐसी बन जाती लेकिन क्या करना है, काम करते करते भी परमधाम में हमारी सूर्ता को गुमाते रहना है भले हम थोड़ा फ्रीव हो जाए तभी बैठ के भी ये कामा गरना है सुन्द साजी, ध्यान चित्वनी के माध्यम से भी धामधनी के चरणों में मैंने दो-तिन दिन पहले भी बताया था कि पहले हमारी द्रश्टी अंदर से सुक्षम नहीं बनती ध्यान में जब हम बैठते ने प्रारम भी कवस्था में तभी हम परमधाम के 25 वक्षों को बड़े रूप में देखना मैं लो एक पक्ष ले लो चाहे होज को सन ले लो चलो मानेक पहार ले लो तो मानेक पहार को एक भूबर उचिये चबुत्रे पर जो रोश छोड़कर बाहर ज़ार अवल्या की जो बाहरा ज़ार आई है उसमें अंदर चार चोरस, चार गोल, ऐसे देख देखकर आगे जाओ सुन्दसाजी, तो ऐसे फिर अंदर जाओ, ऐसे अंदर करकर, ऐसे बड़े रूप में पहले देखना है, क्या देखना है? मानेक महल को देखो, फिर अंदर थंबो वाली हार को तिसरे इसे में देखो, तो ऐसे बड़े रूप में जाओ, फिर हमारा मन कॉंट्रिशन होता जाएगा, एकाग्र होता जाएगा सुन्दसाजी, तो क्या करना? फिर शुक्षमता में जाना, मुल मिलावे में जाना, मैं बार-बार इसलिए दोर आ रही हूँ, क्या आज कोई नए सुन्दसाथ भी बहुत आए है, और आत्माई भी आज गंडल सुन्दसाथ बहुत आए है, सुन्दसाजी, तो पहले हमारा मन इदर उदर ना वटके ने, माया की संसार की ओर, तो बड़े रूप में लिला को देखना, फिर अमारा अंदर का जो सुक्षम बनता जाए, तो मुल मिलावे में चले जाना, फिर अंदर जाए, तो राज्जी के वागा बस्त्र, शिंगार, अभुशन को देखना, फिर मानलो कि इससे भी अंदर एकाग कर देना, चरण पर भी, मैं एक दिन तो आपको शिंगार की चोपाई बताई थी, कि धनी के नख के नूर पर अपनी नजर बार बार तिकाने के लिए प्रयाश करना, फिर अमारी नजर वाँ एकागर हो जाए, या तली में जाए, या लांक में, या लिक में एकागर हो तो ऐसे ऐसे हमारा ध्यान एकागर होता जाएगा, और एक दिन मैंने बोला था, कि ऐसे ध्यान लग जाएगा, आपको पता ही नहीं लगएगा, कि पिछे दर्सन होगा, बोलिये श्री प्राण नार, पिछे दर्सन होगा, तो यहा होज को सर की लिला, सुन्द साजी धाम द जा गया, और उसके अंदर एक मन में एक बात कोंसने लगी, इतने ऐसे कोंधती थी अंदर से बात, कि भाई सद्गुरु धाम का वरणन करते, तो प्रत्यक्स यहां गांग जी भाई के घर पे लिला खड़ी कर देते थे, व्रज का वरणन करते, तो व्रज की लिला खड़ी रास का वरणन करते, तो रास की लिला खड़ी, अभी होज को सर का, हमने वरणन देखा, तो होज को सर या धाम का जो भी पक्ष का वरणन करते, तो हो लिला खड़ी, तो सद्गुरु को धाम दिखे, और मेरे को क्यों नहीं? ऐसा विचार किसको आया? किसको आना चाहिए? किसको आना चाहिए विचार। वो रापर हम क्यों नहीं चल रहे हैं। उसने यहां बैठे-बैठे 400 साल पेले 500 ब्रह्मात्म अमिरूल कही ने जुल-जुलहट कही। तो उसने यहां बैठे-बैठे पारबर मक्षरादित को पाया और उसके बाद हमने देखा युगलदासी ने पाया रामरतंदासी महराजी ने पाया सुन्दसाजी ऐसे जवर्दासी महराजी ने पाया गोपालमनी जी महराजी ने पाया ऐसे हमारी कई परमान साथ बाबादाराम साहिब जी ने पाया ऐसे मैंने एक दिश्रणा माता जी को अभी बोला था पता है बंजाब वाली, एक दिद स्वामी जी का भी मैंने राजन स्वामी जी का भी बोला था, कि यहां बैठे बैठे जो धाम का वरणन करते हैं, वो लिला का अनुभाव कर रहे हैं, और ऐसी कई आत्मा हैं, जो प्रतियक स्प्रेक्टिकल हमको दिखा रही है, क्योंकि वो रहा पर कैसे वियसन छुडाओंगी, और मैं में नहीं चल रही हूँ, तो आपको चलने के लिए मैं कैसे बोद दे दूंगी, कैसे दे सकोंगी, जो चल रहे मोमिनों, तो उसने यहां बैठे बैठे देखा, और हमको बताया, तो सुन्दर साजे ऐसे मिहिराज के अंदर, जो इंद् बैठे दर्शन दे रहे, तो हमको क्यो धाम ने दिखाए पड़ रहे हैं, तो हमको भी क्या सोचे ना सुन्दर साजी, कि हमने इतने सालों से घर में वानी पद्राई, पठन, मनन, चिंतन भी चल रहा है, सेवा पुजा भी चल रही है, वानी भी बहुत पाराण कर ली, कई पाराणी आमने लिखवा भी ली कहीं जग कारियक्रम भंडारे में और बहुत आमने मलाए भी कर ली पुसा बात परिक्रमा भी कर ली बहुत हमारे जीवन में आमने कारिय कर लिए लेकिन आज जो मिहराज के दिल में विचार उठा मेरे दिल में क्यों नहीं उठ रहा है अथवा मेरे को धामदनी क्यों नहीं यह दिला दिखा रहे क्योंकि मैं भी वानी परिक्रमा ग्रंद से तो मैं भी पढ़ रही हूँ तो मेरे सद्गुरु मेरे सामने ही है उसको विचार आया कि सद्गुरु वानी की चर्चा करते है तो क्यों हमको नहीं दिखाई देता उसको दिखाई देता तो हमारे सामने भी वानी है आप यह सोचो कि वानी के साक्षात स्वरूप है तो यह पटकर हमको क्यों नहीं दिखाई दे रहा है क्या सोचना चाहिए सब सुन्द साथ को कि हमको धाम क्यों नहीं दिखाए दे रहा अभी क्यों मूल मिलावे हमारे तो मुनूरी तन वहाँ परातम तन बैठे हम तो धाम से खेल में आए है यहां इंद्रावती की आतम को विचार जगा अंदर क्या जगा कि धामधनी आपने यह खेल में बेजा है और आपकी कृपा से हम इस खेल में आए है यह खेल भी आपकी कृपा से बना है तो धामधनी हमको क्यों धाम नहीं दिखाए दे रहा है और आप जो वर्नन करते हो तो हमारी नेत्रों से हमारे नेत्रों से आशू भी डुलकने लगते हैं गिरने लगते हैं और आप ऐसी रस्परी चर्चा करते हो तो हमको यह आशू गिरते हैं वीरह भी उत्पन होते हैं लेकिन धाम क्यों नहीं दिखाई देता फिर आगे भी बताया सुन्दसाजी के आप तो परमधाम के हो अक्सरातीत हो प्रान नाथ हो प्रान वल्लव हो आपके आत्मे सर्वच्छ सत्ता है तो दामदनी तो हमारा अधिकार इतना ही खेल में नहीं कि आपको दिखाई दे और हमको नहीं दिखाई दे और आप सर्वे सर हो आप सकल को निधान हो तो आपका भी इतना नहीं चलता कि आपकी कुरुपा से हमको यह परमधाम दिखाई दे समझ में आई बात में क्या कहना चाहती हूँ सुन्दसाजी ऐसे सद्गुरु के चरणों में जाकर मिहराज के अंदर बेठी हुई इंद्रावती की आतम थोस्त दावा अधिकार के साथ मांग रही है समझ गए मैं अधिकार सब्द बहुत गेहरे वाला हूँ मैं बोल रही हूँ हम अधिकार दावे के साथ कब मांग सकेगे जब हमारा कर्तवया पुरा होगा तभी ने एक अर्धांग इनी अपने पती के पास अधिकार दावे के साथ कब मांग सकती है जब अपना कर्तविय पुरा करती है आज इंद्रावती अधिकार के साथ मांग रही है कि धाम दनी तो ऐसे समर्थ सद्गुरू बताया ने कि तुम खोजो रे सादू तुम खोजो खोज तक खोज तक सद्गुरू पाई है सद्गुरू शंग करतार यहां ऐसे समर्थ सद्गुरू मिले है सद्गुरू का मतलब शाक्षा धाम के धनी सद्गुरू यहां कोई गुरू रूप में या कोई यह सरीधारन करके आए उसको सद्गुरू नहीं बोला सद्गुरू अंदर बैठने वाली आवेश शक्ति को बोला है, सत्गुरु मेरे श्याम जी, मैं एहनिस चरने रहू, सनम्द मेरा यहिसो, मैं ताथे सदा सुख लेव। तो इंद्रामति को ऐसे समर्थ सत्गुरु को रूप में धनिसी देव चंद्रजी, निजानन्दाचारिय मिले, सुंद्रसाजी आज हमारे सत्गुरु के रूप में वानी है, पाचमें दिन में, धाम धनिशवयम ज्यानमै क्लेवर के रूप में इस वानी में बैठे है, आज हम कैसे दावा कहिए, कब दावा कर सँबऄंगे, किस आधार पर दावा कर संबऄंगे, कब बता पाएंगे, पहले तो यह प्रस्न है, कब बता पाएंगे, क्योंकि वो भी समर्थ होगे, तभी बता पाएंगे, ने, वो भी समर्थ होगे, तो इसलिए मैं कह रही हूं कि ऐसा समर्थ सत्गुरु की खोज, कि जो जिसने यहां बैठे-बैठे पाया, जिसने यहां बै कि यह सत्गुरु मेरे अंदर कोई अउगुन है, मेरे मन और इंद्रियों के अंदर जो कोई विकार है, तो मेरे मन और इंद्रियों के विकार आप निकाल दो, आप ऐसा करो, यह सत्गुरु और मेरे को धाम दिखाओ, और हम ब्रहमसुष्टी का दावा लिया है, हमने सब ने लियाने सुहागन का दावा, ब्रह्मातमा का दावा, तो मैंने एक दिन सुहागन पर परिभासा hacia की थी, पता है व्याख्या की थी, सुहागनी का दावा कब лे सकते हैं, जब हम पूरा एक अक्षरातीद पारव्रम का जो हमने दावा लिया एकर धांगी नी तरीक ना तो उसका पूरा कर्तव यह हम जब निभाते ने जैसे वानी में सुहागनियों के लक्षन जो बताए गए हैं उस लक्षन पर हम चलेंगे हम यह कर्तव यह पूरा करेंगे तभी तो अधिकार अमधनी के बास मांग संकेंगे यह इंद्रावती पूरा कर रही है आज हम क्या करेंगे पहली प्रात्मिक्ता संसार को दे रहे हैं जब घर में दुखाते हैं तो मननत का मांगते है कहां मांगते हैं सुन्द शाज खिजड़ा मंदिर में नवतनपुरी में जाके एक स्रिफल धराकर वहां फोड कर क्या बलते हैं? काम किसका करते हैं और मांगते हैं किसके पास? काम माया का करते हैं चोपिस कंटे और जब दूख आता है तो मांगते कहां? हम करतव यह मेरा कहने का भाव यही है कि हम करतव यह पूरा और कर रहे हैं और मांग किसी? तो यह तो ऐसा हुआ कि पड़ोशी के पास का घर का काम करें, और घर के पती के पास मांग रहे हैं, ऐसा चलेगा? चलेगा? पास के घर का काम करें और घर में पती के पास घर जलाने का पाइसा मांग रहे हैं, घर के पती कितने दिन चला लेगा? तो हमारे घर के पती कौन है अक्षरा तीत है तो उसका करतव या पूरा करेंगे तभी तो अधिकार देंगे इंद्रावती अधिकार के साथ मांग रही समझ में आ रहा है यहां सुन्दसाजी ये बता रही कि मेरा अपको ब्रह्मा सुष्टी कहने का अधिकार नहीं है सुंदर साजी फिर इंद्रावती ने सत्गुरु के सामने जाके बोला कि है धनी मेरा तो कहीं कोट अउगून खंड-खंड खांडा धार यह तो कहीं में गिंती पन गुने को नाहीं शुमार कोट अउगून धनी मेरे अंदर है यह तो आगे कहेगी लेकिन यहां भी हम भी बोलते हैं अउगून काडे गून ग्रहे हारे से ओये जीत साहेब सोसन मुख सदा लाश्ट वाला चरण किसने बोला यह ब्रहम सुष्टी की क्या करना है सिर्फ मेराज ने नहीं हम भी राज जी के बास रोज बोले मैं एक दिन पहले भी बता रहे थी आज और बात अलग मोर से रखोंगी कि हम राज जी को भोग लगाए ने इंद्रावती ने क्या भोग लगाए सद्गुरु के सामने पता है हमारे जैसे डाल, सबजी, रोटी स्वीट, मिठाई अलग-अलग प्रकारिक सबजी भोग नहीं लगाए क्या लगाए पता है अहमे भाईवा धाम का इंद्रावती ने एक दिन अपने क्रोध का भोग लगा दिया धनी, मेरे अंदर दुबारा क्रोध आये ही नहीं एक दिन अंदर की खुदी का भोग लगा दिया एक दिन इर्शा का भोग लगा दिया एक दिन काम का क्रोध का, लोब का, मोह का मद का, मतसर का, इर्शा का द्रेश का, राग का, तुरुष्णा का यह सब किस के अंदर है? हम सब के अंदर तो रोज यही भोग लगाईए भाव से के धनी आज मेरे अंदर पडोस या कोई रिष्टेदार किया सगे सबंदी का देखकर क्यों इस सापे दाऊई अरे मैं तो ब्रह्मा सुष्टी हूँ मेरे अंदर कैसे गुण होने चाहिए रेहवे निर्गुर होई के, क्या बोला दामदनी नेवानी में ब्रह्मात्मों के लक्षण में रेहवे निर्गुन आहारभी, साफ दिल कभी न दुबावे क्या बोला रेहवे निर्गुन होई के ब्रह्मात्मा कैसी होगी हो निर्गुन रहेगी अंदर गुणी गुण होगे सुन्दसाजी अंदर और आहारभी उसका खोराग भी सात्वीक होगा ऐसे रजोगुणी या तमोगुणी खोराग नहीं होगा और और आगे बताया रेहवे निर्गुण lights रहवे निर्गुन शाफ दिल सुहागी नी उसका अंतरस्ण कैसा होगा शाफ होगा ये कभी भी किसी के दिल को दुखाएगी कि कभी भी किसी को कष्ट नहीं देगी वो कष्ट जल लेगी लेकिन दूसरे को नहीं देगी तो यहाँ धाम धनी क्या बता रहे सुन्दसाथ जी इंद्रावति के माध्यम से हमको कि मेरे अउगुण धनी निकाल दीजिए मेरे अंदर बहुत अउगुण है इसलिए मेरे को परम धाम दिखाई नहीं दे रहा है, हम सुन्द साथ भी इस प्रसंग के माध्यम से, हम अपने जीव, अपने अंतरसक्रण पर ले ले, कि धनी हमारे अंतरसक्रण रुपी कुंड में, और मन बुधी चीत अंकार रुपी कुंड में, जो अज्ञानता के आवरान, या काम करोध रुपी जो जलादे क्या मांगना है? प्रकास रुपी दिया, जलादे रोज यही मांगना है दामधनी के पास, जो इंद्रावती ने मांगा, तब सत्गुरु धनी देवचंदर जी ने बोला, कि इंद्रावती तेरे अंदर एक भी अउगुन नहीं है, तो तो परमधाम की निर्मल आत साजी यहां और आगे, तभी तो उसने बात दिल में ले ली, थोड़े दिन बिते उसने सोचा कि सद्गुरु माराज ने जो बोला है, वो मेरे को अनुसरन करना चाहिए, वो सिक्सा लेनी चाहिए, उस राह और मार्ग पर मेरे को चलना चाहिए, थोड़े दिन तो चली, फ आख में अंजन आंते ने, काजल आंते ने, तो संसार एक काजल की कोठरी है, हम जितना भी कपड़े संकुर कर चले जाएंगे ने, तो भी कहाँ तो टच तो होई जाएगा, कोई भी जग काले डाग तो लगी जाएंगे, ऐसे ही एक काजल की कोठरी के संसार में सब निकल प मिहराज थोड़े दिन तो इस रहा पर चले, फिर बोला, कि अभी अमेरे अंदर कोई अगुण है, तो चलो ने, मेरे घर में कोई, जो माया धन संपती है, वो मेरे को बाधा रूप बनती है, तो वो क्या करूँ मैं, हादी के घर पे पोचा दू, हम यह करने के लिए तयार हो उसने तो यह किया, कि हमारा सब कुछ जो धन संपती है, यह एक बाधा बनती है ने, हमारे धनी के चरणों में जाने के लिए, क्या बनती है, बाधा बनती है, तो मिहराज ने सोचा, कि हमारे घर में, जो भी है जवरात, या वस्त्रा अभुशन, यह कदाचीत धाम धनी के चरणों में जाने, नहीं देता है, तो मैं एसा करूँ, वो हादी के घर पे पहुचा दू, क्या करूँ? हादी के घर पे पहुचा दू, तो उसने अपने जो भी गेहने थे, किसका? फुलबाई का, जो गेहने थे सुन्दसाजी, और वस्त्रा अभुशन, जो भी जवरात वो किसके घर पे पहुचा दिया? हम क्या करते हैं? कि उस टाइम पे जो इंद्रावती ने चल के दिखाये, कोई किसा के प्रशंग नहीं है, हमको चलाने के लिए बात रखिये, सुन्दसाजी, हमने इतने नंग पहने ने बैसर, यहां नाक, सुन्दसाजा नाक पर, यह बै कि अधिकन डाइमंड होता, तो तो आम बाहर भी कोई इतनी चोटी सी डबी में रख देते, लेकिन जो रियल डाइमंड होता ने, तो कहां रखते? कहां रखते? एक आपकी जो लोकिक इच्छा और जो तुरुष्णा वो की और, जो आपका मोह है सुन्दसाजी, ताम धनी बता रहे हैं, कि इतना छोटा सा नंग भी आपके पास रियल डाइमंड का होता, तो तीजोरी के अंदर और, एक अंदर, एक और बोक्ष होता ने, उसके अंदर भी और एक, अलमारी के अंदर, और एक होता, तो इसके अंदर छोटी सी डबी होती, उसमें आम रख देते ने कितनी देखवाल करते हैं, यह धन को कभी भी ती जोरी में रखा, क्यों नहीं भई, इंद्रावती ने यह धन रखा है, बोल यह शी प्राणनात, यह नंग कोई लेकर नहीं जाएगा, और ले जाएगा तो तुछ माया यह तो छोड़नी है, आज छोड़ो या कल छोड़ो, ए तेरे कहने का भाव यह है, कि हमारा जो संसार के, जो गहने या धन संपती के प्रती, जो हमारा मोह है, जो हमारा लगाओ है, जो हमारा एट्रेक्शन है, जो हमारी आसकती है, यह कितना लगाओ है, कितनी बचा के हम संपती को रखते हैं, गहने हम कितनी बचा के रखते हैं, और चोर-चोरी ना कर ले, धामधनी ने बताया, चोर-चोरी तब करेगा, घर का मालिक सो जाएगा, चोर-चोरी कब करता है, घर का मालिक सो जाता है, तो शुन्दसाजी यह जाहरी गेहने की में बात नहीं कह रही हूँ, ये तो चोर चोरी हम सो जाते निंद में तभी ये करते लेकिन धामधनी ने वानी के आधार पर बताया कि तुमारे अंदर की जो गुनंग इंद्रिया है धामधनी के चरणों में आप नहीं लगाएंगे तो आपके अंदर बेठा हुआ जीव चोर रूप बनकर गुनंग पैचाना है तो वोई धन को बचा के रखो वो धन को नहीं क्योंकि आपको पैचान होने के बाद आपके अंदर क्या होना चाहिए धामधनी के एक-एक वचन रूपी एक-एक चोपाई रूपी एक-एक चोरन रूपी एक-एक शद रूपी जो धन अमको मिला है ये अखंड धन है, क्या है? यह खंडो खजाना है धाम धनीने, यह खजाना खर्ज के कहां, किसके लिए लाए है 25 पक्स का धन परमधाम का धन ब्रह्मा आत्माओ के लिए लाए है, और भी मैंने एक दिन बताया था कि सेठे तमने सारी सनन्दे, शोपियू से धनसार, अनेक जवर जतन करी तमें लाविया छोआनी वार यह वास से ठक्सरातितने, तुमको यह धन सोपा है, तो इंद्रावती ने, सुंदर साजी अपने गेहने, और जो अपने घर के फुलबाई के जो वस्तरा भुश्वन थे, वो भी हादी सरीर को कष्ट पर उतार रहे, यह धामदनी ने वित्तक साइब के माध्यम से बताया के उतर तेहार घटाईया रहिया पैसे भर दोई, इंद्रपल घटा हिंद्रियन का सुक्चला आकार चुपाई में धामदनी ने बताया के दो पैसे भर जितना अनाज कितना होता? दो पैसे भर अनाज, जब तोलने, जब राजवे में तोलनाप करेंगे, तो इतना जेतना वजन होगा, दो पैसे भर जितना इतना ही अनाज, इतना ही बस खुराख खाने लगे, तो क्या हुआ? अपनी इंद्रियो सिथिल होने लगी, अंदर के हडियों, ऐसे ही सुखने, अंदर का रक्त सुखने लगा, मास भी सुखने लगा, सरीर पुरा, हडियों का धाचा बन गया सुन्दर साथ जी, तभी वाल भाई ने देखा, वाल भाई ने जाके देवचंदर जी को बोला, सद्गुरू, ये मिहरा ने क्या करके रखा है, देखो एक भाई तो पहले चले गए गोवर्दन भाई, और दुसरा भाई जलने की तयारी में है, उसका तो उसके बारे में कुछ तो सोचो, कुछ तो करो, तभी उसने बोला, के बोलाओ मिहराज को, सद्गुरू धनिश्री, देवचंदर जी ने ब सद्गुरू के रूप में समझ के रखा है, क्या यह सरीर सद्गुरू है, क्या यह सरीर गुरू है, क्या यह सरीर धाम धनी अक्षरा तीत है, क्या यह सरीर श्यामा जी का है, नहीं, यह तो श्यामा जी ने आधार बनाया है, सरीर को माध्यम साधन बनाया है, लेकिन मेरे अ अंदर जो आवेश सकती लिला कर रही है, वो अक्षरा तीत की है, मेरे अंदर जो श्यामा जी बेठी ओगल स्वरूप, मेरे अंदर लिला कर रहा है, तो तुने क्या पैचान की, उसके पास वालबाई भी खड़ी थी, वालबाई ने भी बोला, कि है मिहिराज, तुने भी सरी की पेचान की है, जो सत्गुरु के अंदर बेठे हुए, जो आवेश सकती की लिला अपने जान ली होगी, पेचान ली होगी, तो आप अपने सरीर को सुखाते नहीं, और आप उसकी परिक्रमा करते रातने दीन, और एक पल भी उससे जुदा नहीं होते, तो आपने उसकी पेचान नहीं की है, फी सत्गुरु धनी स्रीद एव चंद्राजी ने भी बोला कि है इंद्रावती, मैं तुने पहले भी बोल दिया था कि तु परमधाम की निर्मल, आतम है, तेरे अंदर कोई विकार नहीं है, तेरे अंदर कोई अउगुण नहीं है, देखो, मैं चर्च करता हूँ, तो तेरे आंखों से आंसू भी गिरते है, तभी बोला कि जब आंसू गिरते है, तभी आपके सरीर को आभास क्यों रेता है, यह आभास भी रेहना नहीं चाहिए, वहां तक आपको पहुँचना है, यह क्या बोला सत्गुरु ने, वहां तक, तो क्या बताया, क कि जब आप ध्यान करने के लिए बैठोगे तो यह सरीर को माध्यम नहीं बनाना है। मैं आज 5-6 दिन से समझाती आ रही हूँ कि 5 दिन तक चाहे व्रज में कृष्ण के रूप में सरीधारन किया, चाहे रास में भी यह सरीर धारन किया है, लेकिन अंदर बेठने वाले जो आवेश सक्ति वो अक्षरा तित की है, जो श्री कुष्ण का जो रूप धारन किया वो अक्षरा थी तो नहीं है, क्योंकि ऐसे तीसरे दिन में महमद नाम धारन किया, चोथे दिन में देवचंदर जी नाम धारन किया, और पांच में दिन में मिहराज नाम धारन किया, तो यहां भी मिहराज को पेचान करवा रहे है, कि है मिहराज, तू तो यह सरीर को ही सदगुरु मान कर बैठ गया था, नहीं मैं कहीं भी गया, नहीं मैं यहां ही हूँ, त आगे सुन्दर साथ जी, वाल भाई ने भी समझाया कि शाक्षा धाम के धनी है और ये भी बताया कि पहले भाई आगे चले गए दूसरे जाने की तयारी में है तो आगे बताया कि भई उसको एक माया का काम सोप दीजिये, तो माया के काम के लिए अमदाबाद भेजते हैं, वहाँ से मायस्वतंत्र, पुरान सहिंता और सहिंता कुमार सहिंता ऐसे लेने के लिए भेते हैं मिहराज को क्योंकि जो मिहराज को एक संसार के प्रति जो वेराग्य उत्पन हुआ है उससे हटाने के लिए उससे हटाने के लिए और संसार की ओर थोड़ा मन लगे उसके लिए उसको गुजरात भेजा गया गुजरात मतलब अमदाबाद भेजा गया और अमदाबाद भी चल पड़े वहां से फिर वापस भी आ गये और धामधनी ने आगे बताया कि उसके बाद कहां जाएंगे अरब की धर्ती पर क्योंकि और माया का काम देंगे तो उसकी सुर्ता थोड़ी धाम धनी के चरणों से हटे और माया की ओर लगे क्योंकि उसने सरीर को सुकान क्योंकि पैचान नहीं कि ने अठियोग की और उतर गए तो अठियोग अच्छा नहीं है उसमें सरीर सुख जाता है अंदर से बले दर्सन तो होता है लेकिन अंदर इस करिया से सरीर सुख जाता है तो उसको माया की और काम अरब की धर्ती पर जाने के लिए सोपा कि या अर्व की धर्ती पर कोन रहते थे सुन्दसाजी, किसके भाई थे, गांग जी भाई के भाई थे, तो वहाँ कितने साल से गये थे, पचीस साल से, कितने साल हो गये, पचीस साल से, तो हम परमधाम में कितने पक्षे हमारे परमधाम में, पचीस, परमधाम के कितने स्री राज श्याम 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 श्य पुकराजी जमुनाजी लई श्री राजश्यामाश्यामाश्री राजश्याश्यामाश्याश्याः आठो शागर आठजी मीके आठो श्री राजश्यामाश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्या पचिस पक्षों में डिवाइड है अलग-अलग पक्षों में अलग-अलग जो लिला हो रही है और मध्य में रंग, महोले और नवबम दश्मी आकासी है तो यहां पचिस साल से जो चले गए है कौन? खेता भाई, गांग जी भाई के भाई और और भी एक बताया बातुनी रूप में कि हमारा सरीर पचिस तत्व से बना है, मैंने एक दिन बताया था, पचिस तत्व से बना है, पांच पंच महाबुत तत्व, पांच गनानेंद्रियों, पांच कर्मेंद्रियों, पांच संसार की और काम दंदे और बिजनेस या जो भी अर्थू पाजन के लिए जो भी काम कर रहे हैं तो आज हम भी धनी की और चरणों की और हम भी आगे नहीं बड़े ने 25 तत्व वो 25 साल से गए हैं और माया में डूब गए हैं तो यहां बताया के जाओ है मिहिराज गांग जी भाई के बड़े भाई 25 साल के अर्ब में धर्थी पर बिजनेस अर्थ के लिए गए हैं और कितने साल में बेचते हैं सुन्दसाजी साल क्या थी? सत्रसो तीन में बेचते हैं और सत्रसो आठ में वापस आयेगे सुन्दसाजी तो बोलाया और सत्रसो तीन के साल थी और फागुन का मैना था क्या मैना था? फागुन का मैना था और उसको बोला कि नाव चलती है और चालिस दिन में कापोती और अरब की धर्थी पर मिहराज ने सद्गुरु माहराज का आदेश शिरोधार दिया कर लिया तो हम क्या करें सद्गुरु का आदेश को? कई बार हमको बात अच्छी नहीं लगती तो हम उलंगन कर देते ने बातों का हम भी क्या करेंगे धामदनी की बातों का शिरोधारिय करेंगे धामदनी जैसे राजानो तो राजी रखो जानो तो दलगीर जैसे राखो धनी हदी पना करो पाक करो या जो भी दुखी रखो या शुखी रखो सब आपके हाथ में अमारी बाजी है हम क्या करेंगे? सिरोधार ये कर लिया मिहराज ने और चल पड़े क्या? अरब की धर्ती की ओर चालीस तीन. चालीस मतलब हमारे परमधाम में कितने जूत है? चालीस जूत. और कितनी-कितनी सक्षियों के? तो फिर वहां सुन्दर साजी अरब की धर्ती पर और जब नाव में बैठे में एक बात यहां रख देती हूँ, जब किरंतन का उत्रण होगा, तभी ये बात बीच में ना ले आनी पड़े. नाव में में बैठे 40 दिन में अरब की धर्ती पर पहुंशेंगे, तो 40 दिन में जो किरंतन गरंत है हमारा, उसका जो अंतिम वाला हुका का प्रक्रण है, एक 133 नमबर का प्रक्रण, हुका वाला, वो प्रक्रण पुरा समुद्र के आधार पर बताया है, उसका माध्यम बन प्रक्रण अबी नाव में उत्रेगा, नहीं उत्रेगा, यह प्रक्रन आव में उत्रा है किरंतन गरंधा अंतिम नम्बर का एक 133 नमबर का प्रक्रन इगा वह भी, मिहराज जाएंगे ने, 40 दिन में अरब की धर्ती-पर, चलो, अरब की धर्ती पर पांच भी गए, बोलो एक किरंतन प्रक्रण भी उतर गए क्योंकि हमने समय साथ दे नहीं रहा है, बोलिये शी प्राणनात, वहां पहुच गए, खेता भाई को मिले, खेता भाई भी दूर से विदेशी आये तो कितना अंदर का प्रेम भर जाता ने, आनन से दिल भर जाता, ऐसे गले मिले, बाई से बाई में मिले, और अंदर इतना उमंग भर गया, और कोई विदेशी आते, और हम यहां से विदेश चाते, तो हमारे जो सगे सबंदिया रिष्तेदार रहते, तो कितना खुश-खुश साल हो जाते, बहुत दिनों या बहुत सालों के बाद देखते, तो अंदर और उमंग और अंदर प्रेम भर जाताने, ऐसे खेता भाई मिले, क्योंकि 25 साल से किसकी जंखना थी अंदर, किसकी तुरुशना थी, किसकी वाशना थी, और हमारे सब के अंदर क्या है? बोलिये श्री, हम सब कौन है? खेता भाई, हाँ, जिसने छोड़ दी माया की और वाशना, तुर मुष्णा हिच्छा, ओ खेता भाई नहीं है, ओ खेता भाई नहीं है, नहीं-देखाने, इस था खेता भाई नहीं प। यसकी वाँर भी रखा लेकिन ज्यादा थी, इतनी आशक्ति मत रखर के दुख्षी hm arrive, इतनी आशक्ति, जैसे खेता भाई पsan 95 साल चे बाद भी ग करद दुनि कि यह करत एकरत से पूरा ब्रह्मान का बोड लेते जाएंगे तो एक दिन हमारा भी क्या होगा कि Grade का देहन तो हमारा भी क्या होगा की सी इस संसार में आगा रहें कि अज हाहिए क्या है कि liquid सुन्दानी एक एक प्रशंक्षे बता रहेगे सुन्दसाजी, जो माया की आसकती ने क्या किया, अंतिम में कोई रिष्टेदार या पत्नी किसी का मूख भी देखा, नहीं, देखो, ऐसे करते करते हो चलेगे, हम भी एक दिन जाना तो, है ही है, सब को एक दिन जाना है, जो आ मिला में, आपको लग रहा है में खेटा भई कंपर्शंक ए रही हूँ, नहीं लगना चाहिए, किस का ए रही हूँ, हम इतनी तुरूष्णा, इतनी इच्छा, माया की ओर नहीं करेंगा, हम इतनी ज़रूरद, इतनी आवस्च्रक्यता है, माया की इतनी करेंगे, दो ट्रेस जी, Khetabhai बहुत आनंद विभोर होकर मिले उसको, और जो गांग जी भाई ने पत्र लिग कर दिया था, क्या दिया था? पत्र लिग कर Khetabhai को हाथ में दिया, Khetabhai ने पढ़ा भी पत्र, बहुत खुस हुए, बहुत आनंदित हुए, पत्र पढ़ कर तो यहां के समाचार, नौतनपुरी, नवानगर के समाचार भी जान लिए, अभी तो मोबाईल आ गए ने, एक दिन में बोल रही थी के, धन्यव अभार तो, किसका माने, दिरुभाई, अमाने का, 24 अवर अनलिमिटेड, सुन्दे साथ जी, तभी तो यह टेकनोलोजी नही थी, मैं यह के रही हू, तभी कोई फोन की टेकनोलोजी नही थी, तभी पत्र का व्याववार था, मेरा कहने का भाव, पत्र के यहां तो एक शेक पत्र पढ़कर, ऐसे, खेता भाई, खूश हुए, और जो अपने पुरा, जो गोडाम का कारिय भार था, लेंदेन का, जो भी था, उगाई का, जो भी काम था, वो सब किस पर सौप दिया, वो भार किस पर सौप दिया, मिहराज कर, मिहराज पर, के भई, हमारे वतन से आये, और ये भी हमारे भाई ने भेजा, तो कितना विश्वास, आजाता सब काम सौप दिया, उश्पर, और मिहराज को लगा, क्योंकि वहाँ, गांग जी भाई ने, पत्र में भी थोड़ा लिखा होगा, और वहाँ भी समझाया था, ये बात में यहां रखती हूँ, क्योंकि क् संपधी सुन्दर साथ की सेवा में भी लगेगे, यह काम आएगी, तो आप जाओ, और जागनी कारिया में भी काम आएगी, तो यहां बात बताई, कि चलो, मैं किस कारिया से आया हूँ, मिहराज ने सोचा, लेकिन जो जागनी नहीं होती, तो सुन्दर साथ के अंदर का भाव आता? नहीं समझे, मानलो, कि आज मंदिरों से जो भी प्रचार प्रसार हो रहा है, मंदिरों का काम क्या है? आश्रम, मंदिर, पूरी, जो भी हमारे स्थान है, उसका काम क्या है? ज्यान देना और ध्यान कराना, जो भी हो, वहां से ज्यान देना और ध्यान कराना, और हमारी जो अध्यात्मिक परंपरा में हमको वारिश जो हम बने है तो हमको यह ज्ञान देने का काम उश्का रहता है तो वो ज्ञान देंगे और हमारा काम क्या है? हमारा काम क्या है? शेवा करने का, जो हमारे पास यह था शक्ती, जो हमने आर्थिक, जो और्थू पाजन किये है, यह हमारा काम, हम संसार मेने सुंदर साची, तो हमारा काम क्या बनेगा, शेवा करने का, चाहे आर्थी को, चाहे मांसी को, चाहे सारीरी को, तो यह काम हमारा बनेगा, तो यहाँ मिराज ने सोचा, कि मैं जब बात बताऊंगा, किसको, क्योंकि जाने के बाद सिदा बोलते, कि दो कमरे लिखवा दे, क्या लिखवा देते हैं, समझ में आया, बोलिए शी प्राननाथ, जाने के बाद बाद बोले, कि वहां गांग जी भाई के, वहां बहुत सुन्दसाथ हेकत्रित हो रहे है तो आप ऐसा करो कि खाने पीने का जो वहां रासन का जो भी प्रोजन का जो भी खर्च हो रहा है बहुत सुन्दसाथ की भीड हो रही है तो वहां खर्च में गांग जी भाई अक्केले पहुंच नहीं पा रहे है तो आप ऐसा कर थोड़ी धन संपती मेरे को दे दो और मैं यहां से निकल जाओ और हिंदुसन वापस चला जाओ। ऐसा करते तो क्या? खेता भाई को विश्वा सा था तो क्या किया? पहले जाके क्या की? चरचा की, क्या की? चरचा की, के भाई बहुत ताइम से उसने चरचा नहीं सुनी है, तो वहां जाके पहले चरचा प्रारम की पर यां बताया धाम धनी निके कि जैसे घड़े होते मटके होते उस पर घी डाल दो उस पर पर पानी गिराओ तो पानी टिकता या नीचे गिर जाता हम कैसे नहीं आप तो बहुत अच्छे हो अरे 12 दिन से इतनी एकागरता के साथ मैं तो रोज बोलना भूल जाती है आज बोल दो आप कितने मेरे को सहन कर र कर रहे हो यार हम आपको सहन कर रहे हैं मैंने बोला आप बहुत अच्छे सुन्दसाथ हो मेरे बहुत लाडले सुन्दसाथ हो ब्यारे सुन्दसाथ हो कि मेरे को दो दो घंटे आप सहन कर रहे हो कई आधे आधे गंटे और ले लेती हूं तो धाई-धाई गंटे सहन करते हो तो सुन्दसाजी आप तो बहुत अच्छे हो लेकिन खेता भाई का तो एक प्रमान दिया कि ऐसी तरह चर्चा तो करते रहे महिराज लेकिन उसने बताए कि जैसे चिकने घड़े पर पानी नहीं टिकता जैसे गिरा ओर नीचे गिर जाता जैसे उपर पानी रखा ओर नीचे गिर गया ऐसे उसके अंदर छाट न लगी मिस अंदर मतलब यह जो वानी चर्चा सुना रहे थे और अंदर सुगंधी नहीं गई और थोड़े दिन के बाद क्या हुआ उसका धाम गमन हो गया तो चर्चा भी नहीं सुन पाए उसके घर पे शोयम कोन लेने के ले गए बले प्रांदानाथ नहीं बने लेकिन अंदर कः बोला यह ता ने प्रगटन के टाइम स्री राज प्रगटन बोला थै निसन बला था कि बड़ा था कि व備 देव चंडरी सु मिला और श्री जी साहभ जी को मिला बताया था नी सुन्देसाजी तो मिहराज के अंदर कौन बेठे है? स्री जी, साहेब अक्षरा, तीद, स्री जी साहेब मतलब हिंदु परंपरा में, सोरी, हिंदु मान्यता, हिंदु पद्धती में सुन्द साजी, जो हमारे सास्त्रों और वैदिक परंपरा में, हिंदु में स्री जी वेदिक परंपरा को मान्यता के आधार पर कहा गया है और शाहव जो कतब परंपरा है इसलामिक जगत की कतब परंपरा है उसकी जो पद्धती के मान्यता के अनुशार शाहव कहा गया है क्या कहा गया है शाहव स्री जी हिंदू मान्यता के आधार पर है तो धाम दनी वानी में भी तीन बार स्रीजी साहब सब्द आया है। कितनी बार? साहब सब्द तो सनंद में बहुत बार आया है। लेकिन स्रीजी पूरी वानी में अपनी तार्तम वानी में तीन बार आया है। और इसमें भी बहुत बार आया है। बित्तक साहब में स्रीजी साहब साथ में बहुत बार और वानी में सीजी तीन बार आया है और साहेब सनन्द में बहुत बार आया है सनन्द पढ़ कि आप देख लेना क्योंकि वहां से कतेब परंपरा शुरू हो गई ने अभी औरंग जे बात्सा को जगाना है वह कृष्ण के रूप में वह जगेगे नहीं हो नाम ल या वार स्री सीजी ने चरनपसाय जस्याम सी गाये ऐसे तीन बार आया है सीजी ने लिद लिदी ने वसनों की सार ऐसे तीन बार वानी में आया और शुंद साजी पितक शायब में बहुत बार आया और वानी में साहेब सब्द अकेले साहेब सब्द सनन्द गरंत में बहुत तन में अक्षराती स्वयों, लिला कर रहे सामने गए देखो, लेकिन माया में मस्त रहे, तो धाम धनी की पहचान नहीं हो पाई, इतने में उसका धाम गमन हो गया, और उसका जो पूरा धन संपती का, जो गोडाम का, सब जो था, लेन देन का, सब जो भार था, पहले तो मीरा के सीर पर उत्तरदायत पर सोंप के गए थे, लेकिन शेक्षला, जो वहां के हाकीम है, शेक्षला उसको पता लग गया, कि उसके जो मुल मालिक था, खेता भाई, पचीस साल से जो यह रह रहा था, उसका तो धाम गमन हो गया है, तो उसने क्या कर ली, सब संपती अपने, कभजे में कर ली, हरब कर ली सब संपती, तब मिहराज कहां थे? बाहर थे, उस ताइम पर वो बाहर थे, जब सुन्दर साजी वो पहुंचे, तो उसको पता लगा, कि मेरे भाई, वो भाई के समान मानते थे, मिहराज, खेता भाई को, कि मेरे भाई की संपती, जो आज मेरे पर सीर पर उतरडायत वथा, वो सब सेकसला ने कबजे कर ली है, उस पर उसने लोगबन भी कर दिया है, तो चलो, मैं अभी क्या करूँ, जब आये तो उसको यह भी पता लगा, कि सेकसला की द्रश्टी में भी पाप आ गया, द्रश्टी भी बदल गई है, वो मारने के लिए म मिहराज ने सोचा, कि चलो में, जो वहां मसकत उसकी राधधानी तब परती थी, जो खलिफा सुल्तान रेते थे, वो तभी उस टाइम पर ऐसे अलग-अलग पदों का बिन-बिन स्थानों रेता था, अलग-अलग पदों जब स्थान पर आते थे, तो बिन-बिन स्थानों तो उस टाइम पे मसकत में थी, पहले मक्का में रेती थी, मदिना में रेती थी, बसरा में रेती थी, बगदाद में रेती थी, उस टाइम पे मसकत में थी, तो मसकत चले गए, कौन? मिहिराज, कि वहाँ जाके खलिफा को अरज करू, और जो मेरे भाई की संपती मेरे को वाप करते रहे, कहां? मसकत में, लेकिन इसकी और ध्यान नहीं दिया, उसका एक प्रमाने, मैं थोड़ी बातों में बताऊंगी, क्योंकि बहुत प्रसंग है, मेरे को कुरान का प्रशंग भी बार बार याद आता है, कि कुरान की बाते भी थोड़ी गेहराई से लेके जाओ, क्यों तब ही समय पर हम विस्तार से लेंगे, थोड़ी बात रखूंगी, जब महमद साहिब का अंतरध्यान हुआ, उसके बाद उसके जो चार अनिवाई थे उसके नद्दिक के अभूबकर, उश्मान, अली और उमर, चार थे, कितने? चार यार नजीक के थे अभूबकर, उश्मान अली और उमर, तो उसके बाद, जब महमद साहिब का अंतरध्यान लीला के बाद, अली को, हजरत अली को, ये गद्दी पर, उसके पद पर हो बेठे, और वो ओगंत्री साल तक रहे, क्योंकि पहले से भविश्यवानी, कही गीती, उसके आधार परी हो रहे, तो 29 साल तक, अजरत अली के एक जो हसन है, हसन है और हुशेन है, दो है, तो उसमें हसन ने इस्तपिया किया, और उसके बाद, जो हुसेन था, सुन्दसाजी, उसने उसके जो साथियों थे, उसके साथ उसकी भी कतल हो गई, किसके साथ, तो जो मुवावियों का स्थान था, मुवावियो की पुरा इतना तो उसके बाद बदल ता रहा मुवावियों का स्थान जब जोर पकड़ा तबी तो उसके बाद सुन्दर साधि ची मक्का के बाद मदीना रहा इसके बाद बस्रा रहा इसके बाद बगदाद रहा लेकिन जब मेहराज गये कहां? अर्बस्तान तब ये मस्कत था खलिपाओ का स्थान तब मस्कत था शुल्गान का स्थान तो वहां मिले लेकिन दो मैने तब चक्कर लगाई वहां जवाब नहीं मिला फिर निराशो कर वापस लोट रहे थे क्या कर रहे थे वापस लोट रहे थे तो धनी ने अपने जोश के रूप में आरब का एक रूप ले लिया और उसने पत्र लिख कर किसको दे दिया मिहराज को दे दिया और धाम धनी सुन्दसाजी ये प्रसंग नहीं है मेरे को समझाने के लिए आपको प्रसंग के बारे में बात केनी पड़ती है ऐसा तो प्रसंग है लेकिन वास्तविक्ता क्या है हमको धनी समझा रहे के सुन्दसाजी उस टाइम पे मोगल सासन का इतना पुरा हिंदुस्तान पर शामराज्य था और रंग्जेबाजसा का सासन चल रहा था सुन्दसाजी तो कितना सरियत का कर्मकान क शमय था उस टाइम पे आज देखो पूरी इसलामिक जगत के अंदर अरब की धरती पर पूरे मुस्लिम जगत की धरती पर जाना कोई छोटे काम नहीं है वहां मिहिराज इस टाइम पे पहुँचे है और धामदनी ने बताया कि उसको बचाने वाला कोने धामदनी के जोसका जो सवरूप आया और उसने एक पत्र लिख कर दे दिया तो धामदनी ने वानी में बताया कि जब-जब मेरे मूमिनों पर कुस्ट आता है तब मेरे अंग मैं आडा दे देता हूँ मेरे मूमिनों पर कभी भी मैं कुस्ट आने नहीं देता तो यहां पत्र जोस के रूप में आया धानिका जोस और आरब के रूप में आया और उसने पत्र दे दिया और पत्र उसने यह भी बोला कि पत्र कब देना तो बोला कि जब इदगा के अंदर आप जाएगे मस्चित के अंदर जाएगे सुक्रबाद जुमे का दिन होता ने तभी बातसा नमाज पढ़ने के जाएगे तभी आप क्या करना उसके जामे की जो नीचे की ओ होती है ओ खेंचना कस तो सुन्दसा जी जब बातसा नमाज के लिए इदगा की और जब चलने पढ़ा निकला तभी रास्ते में कौन खड़ा रे गया मिहराज उसने बातसा की कस खेंची जामा खेंचा तो कस त गई उस टाइम पे तो इंतमाम था जोरावर आसपास जो उसके पर्टेक्शन के लिए कौन होते उसके जो सिपाई होते ऐसे पुरा जोरावर आसपास की रक्षा के लिए भी खड़े थे उस तो अंदर से क्रोध आ गया उसके लोगों के अंदर और उसने सिद्य मिहराज को आसे खिंचने के लिए तयार हो गए लेकिन बातसा ने बोला कि भई आप उसको खेंचना नहीं मैं उसका जवाब दूँगा मैं उसका उसको क्या काम है फिर उसने मिहराज को पुछा कि आप मेरे बातसा ने पुछा कि मेरी कस खेंचने की मेरा जामा खेंचने की आपको क्य जरुरत पड़ी तब उसने तभी तो बताया कि मैं दो महीने तक आपके दरबार में गुमता रहा लेकिन वहाँ जवाब नहीं मिला तो आज में परिशान होकर अंति में मेरे को यह काम करना पड़ा है फिर बादसा ने पूछा हिंदुस्तान के बारे में भी पूछ रहे फिर कबजे कर लिए तो मेरे को वापस चाहिए फिर इलाही कल में क्या इलाही कल में बोले उसने बोला कि हे बादसा देखो तभी अंदर का जोस बुलवा रहा था ने कि हे बादसा जो आज मेरे को मेरी भाई की दन संपती का आप न्याई नहीं करेंगे तो जब रोजे महसर लाही कलमे में बोलाने, तब मैं आपका दावन पकड़ कर, मैं आपका कब रोजे महसर, नियाए के दिन, जब खुदा ताला, अल्ला ताला, नियाए दिश बनकर, तक्त पर बैठेंगा, तभी आप, जो कहीं भी होगे, तो मेरा दावन पकड़ कर, मैं आपका नियाए संपती वापस चाहिए तभी बातसा ने बोला कि ऐसे खुदा ताला के ऐसे इल्लाही कलमे ऐसे इल्लाही इलम अब तक तो कोई जोस में बोलने वाला मेरे सामने आया नहीं है यह तो खुदा ताला के ही यह कलाम है तो चलो मैं उसका काम पक्का करूँगा और बात सार अपने तभी तो उसका पता कुछ नहीं लिया अड्रेस भी कुछ नहीं लिया अपने दर्बार में वापस चला गया फीच सुबह को दूसरे दिन प्रांतकाल को याद आया उसने अपने नदिक के सिपायों को बोला कि जाओ जो कल मेरे जामे की दावन की कस खेंच का तोड़ दी थी उस व्यक्ति को बुला के लाओ और अपने सहर में पुरे धंडेरे पिटाओ और उसको बोलो कि हमारी जो बातसा है उसकी कस दावन किसने खेंचा था तो फिर उसका सिपाय निकला और सहर में डंडेरे भी पिटवाए और मिहराज भी रास्ते में खड़ा था उसने बोला कि मे था तभी दोनों सिपायों ने हाथ पकड़ कर बंदी बना कर कहा लेके बातसा के पास ले गए और वहाँ जाके उसने बोला एक हुकम नामा भी लिख दिया और अपने शिपाय को बोला कि जाओ शेक्ष अला को बोलो कि उसकी जो संपती उस पर उसका उसके भाई की जो संपती है उसका आधिकार किसका मिहराज का है उसको बोलो कि सब संपती उसको दे दे क्योंकि जो नई देगा तो मैं उसको जड मुल से उखाड़ दूंगा एसा उकम नामा लिख के किसको दिया मिहराज को देने के लिए बादसा ने अपने सिपाई को दिया हो गया सेक्सला हाकीम के पास उसने बोला कि बादसा का उकम है लो उकम नामा और उसकी शंपति वापस कर दो तो सुन्द साजी उसकी शंपति भी उसको दे दी लेकिन अंदर सेक्सला के अंदर अंदर की इर्षा अगनी अभिसांता नहीं हो पाई थी उसने क्या सोचा कि हिंदुस्तान के लोग हमारी अरव की धर्ति की शंपति लेकर चले जाए यह मेरे लिए सहनिया नहीं है तो उसने गोडाम में जो संपति रात को रखी गई थी उसमें आग लगा दी तो संपति जल कर राख हो गई जो बची थी यहां नवा नगन नवतन पूरी में पत्र भेज दिया था जब खेताबाई धाम चले तो यहां सत्गुरु धनिशी देव चंदर जी वालबाई बिहा जी सब को पता लग गया और गांग जी भाई ने और सत्गुरु ने किसको भेजा श्याम जी और बिहारी जी को अरब की धरती पर भेजते है सुन्दसाजी यह कोई किसा नहीं है मैं आगे बताऊंगी प्रसंग जोडने के लिए मैंने थोड़ी किसे के रूप में आपको बात बताई क्योंकि जो न निती की? निती के कथन में कौन था सुन्दसाजी? हमारे इतियास के पन्ने पर कौन थे? चानकियो बोलियशी प्राणनाथ चानकियो निती में मैं एक दिन चानकियो चंद्र गुपत मोर्य की बात रखी थी सुन्दसाजी अभी मैं आगे भी रखूंगी तक्षशिला अग्रग्रणिया थे सुंदर साजी, वो निति के शिवा, मैंने एक दिन बताया था ने, कि किसी की दन संपती पर हमारा अधिकार नहीं है, और कोई माता जो होती और कोईसी की बेन होती, उसको माता समान या बेन समान माने, उस पर हमारी दर्ष्टी बदली, नहीं चाहिए, म है, वो ही हमारे घर में आ सकती है, लेकिन अनिती से कमाया हुआ धन, हमारे घर तक, पवित्रता की कमाई हमारे घर तक पहुंचती है, तो आज सब आत्माओं को अंदर जो जीव बैठा है, वो जीव भी कहीं बार, यह प्रशंग नहीं था, मैंने सिर्फ प्रशंग को जोड यह प्रशोंग, नहीं है, सुन्दर साजी, आज हम पण क्या करते हैं, कि एक बिजनेस पर या कोई भी दुकान सोब पर हम कुमारा जो भी बिजनेस हो A to Z, मान लो ने, तो उस में हम कमाने के लिए जब बिजनेस पर बैढ़ते हैं, तो एक काम के बाहने हम दस बार जुठ बोलते हैं, गलत बोलते हैं, तो मान लो हमने कर्म के तो बंदन बांध लिए, ने, एक काम के बाहने हम दस बार जुठ बोलते, ने, तो मान लो ऐसे एकतरित किये हुए धन, जब घर में आते तो यह सांती लेने देते क्या अब आप गांग जी भाई के प्रसंग्षे या खेता भाई का जो उसका भाई है उसके प्रसंग्षे क्या लेना सीख सुन्दसाजी जितनी धानी ने नसीब में लिखी हमारे नियत में हमारी नियत में जो दन संपती लिखी है तो उसको पत को अमारा जिनता और टैंसन देता है तो जैसे समर्थे से सदा सत्सु के दातार रोज मंत्र में बोलते हो ने सदा सत्सु के दातार ऐसे समर्थ अक्षरातित को पता नहीं है कि मेरी ब्रह्म सुष्टी कैसे घर चलाएगी समझ गए तो मैं सब आत्माओं को बोलती हूँ कि बस मन वचन कर्म से सत्य बोले सत्य का आच्रन करे और मन वचन कर्म से सत्य पर चले और मैंने कल भी बात रखी थी कि प्रिय सत्य प्रिय और हितकारी वानी बोले और निती की बात बताती हूँ तो सब आत्माओं को और इसके अंदर जीव बैटकर काम कर रहा है वो भी अपनी न पताया कि अपवित्रदा की कमाई की धन संपदी किसी के काम में आई, नहीं, तो यहां श्याम जी और भीहरी जी आ गए, सुन्दर साजी उसने क्या किया, जब यह आये, तो मिहराज तो अंदर पवित्र थे ने, उसके दिल तो पवित्र थे, तो आने के बाद, जो पहले से व और श्याम जी के आगे रख दिया, और उगाई का अभी जो बाकी था काम को किसी के पास पैसा लेने का, वो काम का इसाब किता भी आगे रख दिया, और आगे जो सेकसला के पास कैसे दन संपती, फिर प्राप्त की, कैसे कैसे मेनत की, कैसे खलिपा के पास गई, वो भी बात दोनों के सामने सब सफाई दे दी, क्या कि? सब सफाई, क्योंकि उसका दिल तो पवित्र था ने, तो चानक्य जैसी नित्ती होनी चाहिए, जैसे मिहीराज ने अंदर बैठे हुए मरू के जीव ने जो सुन्दसाजी सफाई बताई, देखो, अंदर का कोई कटुता, कोई द् कोई अंदर भेदभाव नहीं रखा, और सब ही साब किताब, और जो दंसंसंपती, बची उसके हाथ में आई, जो गोडाम में आग लगाई, सब बात उसके सामने रख दी, उसको पता था कि वहां जाके क्या होगा, लेकिन बिहारी जी और शाम जी के अंदर का, जो कटुता का विववार था, मिहराज के प्रती, वो अंदर की दुचिताई गई, नई सुन्दर साजी, वो जब पहुँचे, जो बची वोई धन संपती लेकर पहुँचे, तो कई-कई वित्तकारों ने लिखा है, कि रास्ते में जहाज में भी डुब गई, महागोडाम में आग लग थोड़ी बची वो राजकोस में, जामनगर में, जामराजा के राजकोस में चली गई, लिखा है, सब वितकारों का अलग अलग विचारदारा है, लिखा है, लेकिन लालदा सिमाराद ने नहीं बताया, उसने बताया, हाँ, उसने ये बताया, कि वहाँ चुगली, राद दर अवली में लिखा है व्रजभुषण दाश्ची ने भी लिखा है कि सुन्दत साजी जब स्याम जी बिहारी जी आये तो अपने दिल का जो पाप था अपने दिल का जो पाप था और धंक दिया और उसने बोला कि मिहराज ने खेता भाई की सब धन संपती हडप कर ली है क्योंक वेकिन गांग जी बाई माने नहीं क्योंकि मिहराज की पवित्रता को कौन जानते थे गांग जी बाई और सद्गुरु अंदर दिल की सफाई को जानते थे सुन्दत साजी दिल के अंदर की पवित्रता को जानते थे उसने माना नहीं तो वहां काम तो नहीं चला तो फिर ब पेशा करो, वालबाई को कान भंबेनी कर दढ़िगा और वालबाई ने सुन्दरसाजी क्या, ललू जी भट ने रतमान बिपक कि अनि आ लीनद्रणदावाले ने जो ललू जी भट उसने रतमान बिपक में लिखा है, कि लालदासी ने भने मैं बता दिया ने पहले भी, उसन चुगली जामराजा को कर दो उसको बोलो कि जो अभी महराज आ रहा है तो मेरे भाई की जो धन समपती है उस पर मेरा अधिकर या गांग जीवाई मेरे भाई का अधिकर या धन समपती सुन्दसाद की सेवा में लगे या राज को समें चली जाए लेकिन महराज के घर में ना इंदुस्तान, गुजरात और नवा नगर वापस्त लोटे, तो यहां ललु जी बटने वीर्तमान दीपक में लिखा है, कि सुन्दसाजी, आने के बाद, जो यह समय पीउ आपने जो कर से प्रणाम, तो पड़ी मरूने कुपमा, वालबाई मारू नाम, यह किसने लिखा है, कि आज समय पीउ जी आपने जो कर से प्रणाम, तो पड़ू मरी ने कुपमा, वालबाई मारू नाम, वालबाई तो एक स्तरी थी, तो आत्म हत्या का पाप, और देवचंद्र जी को भी पता था, सुन्दसाजी हो तो जानते थे, मैंने एक दिन बात बताई थी, कि इंद्र आज सद्गुरु बुला रहे, नहीं मिहराद जा रहे, सुन्दसाजी एक गाउमे में, कितनी दर्द की बात लो, साड़ा पांच बच गए, यह किसकी बात है, किसकी चड़ी चड़ाए हुई बात में, आज सद्गुरु तो इंद्रवाती को यह गलत लगा, कि आरे, ऐसी इसी एक वालबाई के कहने पर सद्गुरु ऐसे समर्थ मेरे जिसके अंदर जुगल सरुप लिला करें उसने मेरा प्रणाम नहीं श्विकार किया क्या इतनी छोटी सी बातों में वह आ जाते क्या और एक बात हो भी याद आई कि वह सद्गुरु बनकर मेरा प्रणाम नहीं श्विकार करते तो में भी यह करू कि जब तक वह सद्गुरु मेरे को नहीं बुलाएंगे तब तक में भी जाओंगा मिहराज बोल रहे अंदर इंद्रावती बोल रहे है कि में भी सद्गुरु को प्रणाम नहीं करूंगी, तो यहां सुन्दसाजी मिहराज आये, पहले कहां गए, जब राजदर्बार के लोगों को चुगली कर दी थी, तो यहां उसको एक नजर बंद कर लिया, केद कर लिया, जब्त कर लिया, और वहां जाके उसको बुछ परस भी की, लेकिन बता लग गया के संप क्योंकि सफाई बता दीने मिहराज ने, कि मैंने हड़ब नहीं किया, ऐसे ऐसे वहां सेक्सला ने लिए, गोडाम में आग लग गई, फिर राज बिहार जी और स्याम जी लेके गए, तो उसको छोड़ भी दिया, मुक्त कर दिया मिहराज को, और दोनों एक गाउं मेरे बु क्या कम कसनी कि थी कलाब ग्राम में, समझ रहा है मेरी बात को, क्या कम कसनी कि थी महराज ने, अंदर बेठे हुए जीव ने, कितनी साधना कि थी, और जारो साल की, उसके बाद अज धाम धनी ने जो लिला करनी अक्षरात इतने, अब भी भी कितना कसा रहा है देखो, धाम से मिहराज, तो प्रणाम नहीं स्विकार कर लेते, लेकिन सोने को कितनी बार तपाना पड़ता, सोला बार, सोला बार तपाने के बाद कुंदन बनता, तो आज धाम धनी हमको बार बार तपा रहे है, यह मिहराज की बात नहीं है, जो मैंने प्रशंग के रूप में रखी, किस कई चोट मारी, कई कई खड़नी के वचन किये, और भी आगे कहेंगे, कि यह ने धनी धाम धनी ने, क्यों के रहे, क्यों कि हमको तपा रहे, हमारे जीव, जब तक वीरह में नहीं डूबेगा, इतना कसेगा नहीं, जैसे एक लोहे होते हैं, लोहे, उसको पारस्मनी टच होता ने, तभी वो सोने बनते हैं, लोहे, पारस्मनी तो नहीं बना सकता, समझ में आरा है मेरी बात, लोहे, उस पर जब जंग लग जाती हैं, लोहे पर जंग लगती हैं, उसको गुजराती में काट बोलते हैं, समझ में आया, तो जंग लग जाती हैं, तब तक पारस्मनी जित इतनी बार उसको अटका हो, तो भी वो सोना नहीं बनता. हमारा रदे कितना कठोर हो गया है, 400 साल में, इतनी जंग लग गई हैंने, बार बार पारश्मनी तच ओरे, बार बार पारश्मनी तच ओरे, हमारे अंदर जंग लग यह, कैसे सोना बनता? समझ गई है बात मेरी? धामदनी यह बता रहे है, कि जब लोहे पर जो जंग लगा, उखड नहीं जाता, तब तक ओ पारश्मनी, यह एक बात और गेहराई में रखनी है, सुन्दसाजी, ओ पारश्मनी, तो सिर्फ सोना बनाता, पारश्मनी नहीं बनाता लोहे को, समझ में आया? और गुरु कंचन, गुरु पारश्, गुरु चंदन परमान, तुम सत्व गुरु दिपक बयो, जो कियो मोहे आप सुन्दसाजी, हमारे सकल गुण निधान, सर्व सक्ती मान, सदासुक के दातार ने, उसके समान बनाया, बोलो, श्री, समझ गए, जो गुरु कंचन, गुरु पारश्, गुरु कैसे होते है? सोने जैसे, तो सोने तो बनाते, गुरु अपने जैसे नहीं बनाते है, सिस्य को, समझ में आया, गुरु कभे भी सिस्य को, अपने जैसे नहीं बनाते, गुरु गुरु इह सिस्य, बहुर्भार सेज्धे, जुकते, सेज्धे ही करते रहते, और उसके बाद बताया, गुरु कंचन गुरु पारश, पारश्मनी लोहे को, सोना बनाता, लेकिन सोने को पारश्मनी नहीं बनाता, और आगे बताया, गुरु कंचन, गुरु पायस, गुरु चंदन परमान, चंदन के जब लकडी के जो पैड होते जंगल में, तो बहुत किलोमेटर तक उसकी सुगंधी फैलती, लेकिन वो सुगंधी, मानलो एक आम के वरुक्ष, आ सुगंधी तो उसमें प्रसर जाती, पत्ते में सुगंधी भी आती, लेकिन पेड़ वो नहीं बनते, तुम सत्गुरु दी पगभयो, अरे मेरे धाम धनी ने तो उसके समान बना दिया, उसने बोला कि ब्रह्म सुष्टी, ब्रह्म शमान, ब्रह्म तदोगत, क्या बताया, ब्रह्म तदोगत, इंद्रावती ने बोलाने के, साथ करू मैं आफसा, तो मैं जागी परमान, जैसे मैं हूँ, ऐसे मेरे साथ, तो ऐसे एक दिपक जलाओ, उसमें से करोड़ दिपक जलाओ, तो सब दिपक समान हो जाते कि नहीं, तो पहले वाले दिपक जले, वो दिपक के लिए आप जाओगे, अजार दिपक जलने के बाद, तो मिलेगा, नहीं मिलेगा, क्यों? सब दिपक, तो हमारे सद्गुरू कैसे है? दिपक के शमान, उसने बीच में तफावत, अंतर, नहीं रखे सुन्दसाजी, ऐसे हमारे सद्गुरू प्रणाम नहीं श्विकार किय सुन्दसाजी और दोनों, क्या हुआ? फिर वहां कलाजी ठाकर के वहां चले जाते है, भावी के ताने के मारे, तो कलाजी ठाकर के यह द्रोल में चले जाते है, और वहां राज्य प्रबंधन का काम संभालने के लिए सुन्दसाजी आजी जी करते है, वहां मांग भी करते ह वहां काम भी मिल जाता है ऐसे करते करते वहां दो साल भी इतने प्रशंग पुरा कर दे बस दो इमिनेट में साड़ा पांच बज गए हमारे मिडियो वाले का समय भी पुरा होने वाला है लेकिन ये प्रशंग में अंतिम है बस तो सुंदसाजी लेकिन सद्गुरु का धाम गमन अंतर ध्यान लिला का श्वमय आ गया तो बार बार सद्गुरु याद कर रहे है मिहराज को बुलाओ क्योंकि बिहारीज तो गाउं में है क्योंकि बार बार क्यों मिहराज को बुला रहो बुला रहो बुलाओ, बुलाओ, बुलाओ किसके अंदर लिला कंपनी दिन में? महिराज के अंदर और उत्रधाईत वा जागणी का किसको सोपा है पांजमे दिन में? महिराज को और नकर वारिश में? वंस में? रक्त के सबन से कौन है? भिहारी जी लेकिन अध्यात्मिक वारिष किसको बनाएंगे? मिहराज को मिहराज को बनाएंगे सुन्द साजी तो बार बार द्रोल से बुला रहे है पेले किसको बेचते है? बालबाई को बेचते है बालबाई ने बोला के भई तुमको बुलार ऐसा नहीं किया वहाँ गये लेकिन स्वष्ट बात वाल बाई ने भी वाँ बताई नहीं, बीच में कौन-कौन गये सुन्दसाजी दो बार, साड़ा पांच बज जाता ने बात तो तुड़ जाती, क्या करो जोड़ दू या नहीं, थोड़ा प्रशंग जोड़ देती हूं फिर बीच में, बीहार जी गये बीहार जी ने क्या बोला, अंबर कस्थूरी दे दो बापा को, स्ट्वास्थाई पिता जी को ठीक नहीं है फिर दुबारा गये और फिर पहली बार गये तब मिहराज ने पुछा के क्या सद्गुरु मेरे को याद कर रहे है तबी बोला, नहीं, नहीं, आपको कोई थोड़ी याद करते है आपके तो और अरब से आने की जो गांग जी भाई के भाई की संपती हड़ब कर ली, वोई बात चल रही है को तो आने की जरूरत, नहीं, आसी जुठी बात, गलत बात बोली ऐसे वित्तकारों ने लिखा है और दुबारा फिर भीहारी जी को बेजा तो संद्ध साजी भीहारी जी तो गए फिर बोला कि आउसदी चाहिए पिता को पेट में दर्द हो रहा है सत्य बात नहीं बताई चोथी बार कोन गए फिर बालबाई गई फिर बोला कि आपको कोन बुला रहा है सत्गुरु माराज याद कर रहे ये बात बोला, क्या बोला तब उसको खट रूती में संद्ध साजी वच्चन लिखे गए है क्या बच्चन लिखे खट रूती में धनी, तुम परदा पाचा की दापची वली आवित्या वसंत रूतु जो छे रूतु में दो-दो माह में संद्ध साजी जो बारो मैने में जो खट रूती में अपना वीरह ठाला है, वीरह जो प्रगट किया है कि इसमें खट रूती के जो पहले वाला 108 नंबर तक प्रक्रण है अठवान नंबर का प्रक्रण मेरे वच्चन वाला जीना वाले रारे लागे तहां तक वालबाय का प्रणा वालबाय के कहने पर प्रणाम नई श्विकार किया था वो पहले वाला वीरहे उसके बाद भी अक्रूर, ते तो उद्धव पर इंडूरे, अक्रूर पर इंडूरे, यह उद्धव, ते तो अक्रूर पर इंडूरे चड़ावियो, वो बात तो यहां की है, जब अक्रूर चार दिन के लिए मथुरा लेकर गये, बोले कि मैं वापस कृष्ण को भेजूंग को बोला, क्यों? क्योंकि बिहारी जी तो दो बार बले अउसदी के बाने आये, तो अक्रूर जब कृष्ण को मथुरा लेने के लिए बले ही जुठ बोले, कि मैं चार दिन में आ रहा हूँ, तो भी अक्रूर के समान, वो बिहारी जी रहे, लेकिन तुमने तो क्या किया, अ आपको सद्गुरू बार बार याद कर रहे, अरे मेरे को सद्गुरू याद कर रहे क्या, तो चलो मैं अभी राजप्रबंदग का काम है, अकला जी को सोब कर में कली आ रहा हूँ, ऐसे सुन्द साजी, जन्मास्टमी अभी आ रहे हैं ने, जन्मास्टमी श्रावन वद, अ गांग जी भाई के घर में हाँ, फिर एक बात में बीच में रख दू, कि उसका चर्चा का ठिकाना, जो चर्चा चलती थी ने, एक बार चुगल खोने चुगली कर दी, द्रोल में एक चला गया और एक फिरते रहने, उसके बार चर्चा का जो स्थान था, वो पास में बगी पिचे में चली गई, लेकि देहने का ठिकाना जो घर था ओ, गांग जी भाई का घर रहा, तो यहां सुन्दसाजी गांग जी भाई के घर में सत्गुरु लेटे हुए है, और वहां आये, और 22 दिन मिलन हुआ, सामन वदस्टमी से लेकर, भादरवा सुद 14 तक और 22 दिन मे जो जो उतरदाइत व जागनी का इंद्रावति को पाशमे दिन में सोपना था, 12 आत्माओं को जगाने का जो सुन्दसाजी काम था, और 22 दिन का काम भी, सुन्दसाजी 22 दिन में सब काम सोप दिया, और क्या कोन कोन आये उसको जगाना सकुमार सकुंडल की बाद भी बताई और 22 में दिन इंद्रावती को अपने घर भेज दिया मिहराज को और बुद्धवारी मध्य रात भई धनी भई अलग भादरवास सुध 14 बुद्धवार मध्य रातरी को बिहारी जी को कई सनंद थोड़ा ही पता लगा मिहराज को पता नहीं रहा दुसरे दिन पता लगा एसे विक्रम सं 712 में चोथे दिन की लिला पुर्ण हुई और पांच में दिन की लिला में हम सुनदत साथ जी अभी अंतर ध्यान लिला तो अंतीम में होगी लेकिन यहां थोड़ी लिला बता दी क्योंकि बुला लिया बाइस दिन तक बात चली एक बार तो बात यहां रख द लेकिन अंतिम में फिर यहां बताएगे में चुपाए दोराओं बोलूंगी आप दोराना महमती कहे ये साथ जी ये नवतन पुरी की बीता का याद करो इन शमय को सोभान देवु शबशाक सोभान देवु शबशाक बोल्यशी प्राण नात सी सत गुरू धाम के श्वामिशी लालदासी तिनो पुरी समस्त सुन्दर तर ना तर ना तर ना